अगर आप किसी इंसान से बहुत ज़्यादा ही प्यार करो, उसके लिए आप सारी हदें पार कर दो, अगर वो इंसान आपको प्यार ना करे और बाद में कहे कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, तो आपको कितना बुरा लगता है, आप सोच नहीं सकते। आपको ऐसा लगता होगा आप कुछ कर लीजिए या आप उस आदमी के साथ कुछ कर दीजिए। इसीलिए लाइफ का कोई भरोसा नहीं, जिस पे आप भरोसा कीजिएगा वही आपको धोखा दे देगा। इसीलिए खुद ही अपने मन की सुनो और दिल की करो। ये सब कुछ तो कहने वाली बातें हैं, करना वही चाहिए जो आपके लाइफ में बिल्कुल परफेक्ट हो आपके लिए और सब कुछ ठीक कर दे। इसीलिए सोच समझ के ही कोई डिसीजन लेना चाहिए, किसी पे भी अंधा विश्वास नहीं करना चाहिए।
वेल आगे पिंकी रो रही होती और अपोन से कहती है, मैंने अपना घर अपने हाथों बर्बाद कर दिया, मुझे क्या पता था कि वो लोग मेरे पीठ के पीछे ये सब कुछ करेंगे। तो अपोन कहता है, तुम खुद ही सोचो ना, तुम्हारी मॉम के साथ क्या हुआ, मेरी मॉम की हालत तुमने देखा है ना, मेरे डैड ने उनके साथ चीट किया, वो अभी तक संभाल नहीं पाई है और उनकी हालत काफ़ी ख़राब है। तुम अपने मॉम से ही सीखो, उनके हस्बैंड ने उन्हें चीट किया पर वो अपने आप को संभाल ली, पर अब तुम्हें खुद ही डिसीजन लेना होगा कि तुम क्या करोगी। तो पिंकी रोने लगती है और कहती है, ये सब कुछ मेरे साथ क्या हो गया, क्योंकि मैं लू से काफ़ी प्यार करती हूँ, मैं ये सब कुछ कैसे करूँगी, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो अपोन कहता है, तुम्हें स्ट्रांग बनना पड़ेगा और तुम्हें खुद ही सोचना होगा तुम क्या करोगी। और अपोन पिंकी को संभालने की कोशिश करता है और पिंकी काफ़ी दुखी रहती है। आगे रिया की माँ रिया की बातों से परेशान रहती है क्योंकि रिया ने अपनी माँ से कहा कि लू की वाइफ अब मैं हूँ, अब उसे मेरी देखभाल करनी होगी। तो उसकी माँ कहती है, तुम पिंकी के सामने कुछ भी नहीं हो, पिंकी उसकी वाइफ है, वो तो तुम्हारे तरफ देखेगा भी नहीं। रिया कहती है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब मेरे लिए है, समझी आप, आपको मैंने जैसा कहती हूँ आपको बस वैसा ही करना है। ये सारी बातें सोचकर वो काफी घबरा जाती है कि तभी उधर से पिंकी घर वापस आ जाती है अपने आप को ठीक करके। आगे पिंकी जब घर आती है तो उधर से रिया, लू और उसकी माँ सभी उसका आदर सत्कार करने लगते। लू कहता है, तुम कल कल रात कहाँ थी और तुमने कल रात मुझे कॉल भी नहीं किया, क्या बात है पिंकी ये तो बताओ। और रिया बीच में घुस घुस के सारे सवालों के जवाब भी देने लगती है और कहती है, अंकल आपके बिना कल रात सो नहीं पाए, वो काफी परेशान थे, आप क्या ऑफिस में काम कर रही थी, आप क्या थकी हुई हैं? तो लू कहता है, क्या तुम थकी हुई हो, क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ करूँ? तो वहाँ पर रिया की माँ कहती है, क्या मैं आपके लिए खाना बना दूँ? तभी रिया भी कहती है, पिंकी तुम्हें क्या खाना है, मैं तुम्हारे लिए खाना बनाती हूँ। और ये लोग इस तरह प्रिटेंड करते हैं कि कल कुछ हुआ ही नहीं था। तो पिंकी ये सब कुछ देखकर पूरी तरह से बौखला जाती है और अपने गुस्से का आपा खो बैठती है और वो कहती है, आप लोग झूठ कहना बंद कर दीजिए, आप तीनों मिले हुए हैं और लू तुमने इस नौकरानी के साथ अय्यासी की, तुम ऐसा कैसे कर सकते थे, मैं तुमसे कितना प्यार करती थी। तो लू कहता है, तुम क्या बकवास बातें कर रही हो? पिंकी कहती है, अच्छा मैं बकवास कर रही हूँ। और इस चक्कर में इतना गुस्सा आता है पिंकी उसे कस के एक थप्पड़ मार देती है और वो चिल्लाने लगती है और कहती है कि तुम तीनों ने मिलकर मुझे धोखा दिया, तुम लोग ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। उसे काफी गुस्सा आता है और वो रिया का झोटा पकड़ती है, उसे कस के मारती है दो तीन थप्पड़, उसके बाद उसे टेबल पे लेटा देती है और गर्म पानी उसके मुंह पे उछलने लगती है।
तो रिया चिल्लाने लगती है और वहाँ पे लू और उसकी माँ से रोकने की कोशिश करते हैं, पर पिंकी ये धोखा बर्दाश्त नहीं कर पाती कि लू और इस नौकरानी ने मिलकर उसके साथ चीट किया। आगे लू पिंकी को बार बार आवाज देने लगता है। पिंकी का एक्चुअली ये सब कुछ सपना ही रहता है कि पिंकी ने सपने में रिया से बदला ले लिया। आगे लू कहता है, क्या तुम ठीक हो ना, क्या तुम आराम करना चाहती हो? पिंकी कहती है, हाँ मैं कल रात बहुत ज्यादा ही काम कर ली, इस वजह से मुझे थकान हो गई, इसलिए मैं जा रही हूँ नहाने के लिए, उसके बाद मैं आराम करूंगी। और पिंकी वहाँ से गुस्से वाली लुक देके वहाँ से चली जाती है।
तो लू को समझ में नहीं आता कि पिंकी का बिहेव इस तरह क्यों है, उसे कुछ समझ में नहीं आता। और लू भी शॉक्ड रहता है पिंकी के इस बिहेव को देखकर।
आगे पिंकी अपने रूम में जाती है और वो खूब फुट फुट के रोने लगती है और अपने हस्बैंड और उस नौकरानी के साथ बिताए गए रात को देखकर उसे तो काफ़ी गुस्सा भी आ रहा होता है और अपने हस्बैंड की बेवफाई को सोच सोच कर वो काफ़ी परेशान हो जाती है और वो खूब रोने लगती है। घर का सारा सामान इधर उधर बिखेर देती है कि तभी अपोन की कई बातें उसे याद आने लगती है। अपोन कहता है, तुम फिर से वापस जाना चाहती हो, तुम कैसे ऐसे कर सकती हो? पिंकी कहती है, मुझे पता है उस नौकरानी ने मेरे हस्बैंड का माइंड भटका दिया होगा, लू ऐसा नहीं है, लू से मैं काफ़ी प्यार करती हूँ, मैं उससे प्यार करती थी, इसे मैंने शादी की। अपोन कहता है, तुम किस टाइप की औरत हो ये बताओ, तुम अब क्या करना चाहती हो? तुम अपनी माँ की बेटी हो, स्ट्रांग बनो, तुम्हें लगता है तुम उसके पास जाओगी और लो तुम्हारा हो जाएगा? तुम्हारा हस्बैंड कितनों लड़कियों के साथ क्या कर रहा होगा तुम्हें कुछ पता नहीं है, और तुम कहती हो प्यार माय फुट, प्यार तो किसी लायक उसे दिखता भी नहीं है। तो पिंकी कहती है, तुम मेरी बातों को नहीं समझ रहे हो, मैं तुम्हें समझा भी नहीं पा रही हूँ। तो अपोन कहता है, मुझे कुछ नहीं समझना है, तुम्हें जो करना है तुम करो।
तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारे नाक की चीज सब कुछ करता रहेगा और तुम चुपचाप देखती रह जाओगी और तुम वहाँ प्यार पाने के लिए जा रही हो, तुम खुद सोचो तुम्हें क्या करना है।
तो पिंकी ये सारी बातें सोचने लगती है और ये सब कुछ सोचकर वो काफी रोने भी लगती है। आगे पिंकी फ्रेश होकर बाहर आती है और वो कहती है कि रिया कहाँ पे है, उसे कहिए कि मेरे रूम का बेडशीट चेंज कर दे। तो रिया की माँ बताती है कि वो घर में नहीं है, वो बाहर गई है। पिंकी कहती है वो कहाँ गई है? तभी रिया की माँ बताती है वो लू के साथ बाहर गई है, आप सोई हुई थी इसलिए लू ने आपको डिस्टर्ब नहीं किया। ये बात सुनकर पिंकी को और भी गुस्सा उठ जाता है। तो वो कहती है कोई बात नहीं, वो जब आएगी तभी मैं उससे बात कर लूंगी और मैं कहीं बाहर जा रही हूँ किसी काम से। आगे पिंकी लू के मैनेजर से मिलने के लिए जाती है, उसे गिफ्ट देती है और कहती है कि आपके बच्चे कैसे हैं? तो वो कहती है मैडम सब ठीक है, आपकी कृपा से आपने मेरा खूब ही सपोर्ट किया, मैं आपकी जो भी हेल्प कर सकूँ आप मुझसे कह सकती हैं। तो पिंकी कहती है मैनेजर से मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, क्या तुम मेरी हेल्प करोगी? पर यह बात तुम लू से मत कहना, मुझे उसके अकाउंट्स की सारी डिटेल्स चाहिए, तुम मुझे सारी डिटेल्स ला के देना, पर यह बात तुम लू को मत कहना। वो कहती ठीक है मैडम, मैं ऐसा नहीं कहूंगी। तो पिंकी ये बात सुनकर खुश हो जाती है कि वो मैनेजर उसकी हेल्प करेगी। तभी लू का कॉल आता है। पिंकी कहती है तुम उसे मत बताना कि मैं तुम्हारे पास हूँ, और लू कहता है कुछ पैसे मेरे पर्सनल अकाउंट में ट्रांसफर कर दो। तभी पिंकी भी ये सारी बातें सुन लेती और पिंकी को पता चलता है कि फिनेंशियल कंडीशन अभी लू की ठीक नहीं है, इसीलिए वो शशि से हेल्प लेता है और वो सारे पैसे शशि ही देती है। ये सब कुछ जानकर वो तो पूरी तरह दंग हो जाती है। और मैनेजर ये भी बताती है कि सर अपना फिनेंशियल स्टेटमेंट कभी ना कभी ठीक भी कर लेते हैं, पर ये कैसे करते ये बात पता नहीं, क्योंकि पिंकी उसे पैसे देती है और वो अपने कंपनी में लगा देता और उसकी कंपनी ठीक हो जाती है। ये बात पिंकी को मालूम हो जाती है। आगे रिया लू के साथ टाइम स्पेंड कर काफी खुश होती है क्योंकि लू उसे शॉपिंग करवाता है। तो रिया कहती है thank you so much uncle, आप मेरे साथ इसी तरह रहिए। तो लू भी प्यार से रिया से बातें करता है और लू रिया को कहता है चुपचाप तुम जाके अपना सामान अपने रूम में रख देना, पर यह बात पिंकी को पता ना चले, समझी तुम? तो रिया कहती है ठीक है। पर रिया उस बैग को ऑनलाइन पोस्ट कर देती और पिंकी ये सब कुछ देख लेती है और पिंकी रूम में भी जाके चेक करती है, उसे वो बैग मिल जाता है और रिया को पता चल जाता है कि पिंकी को सारी सच्चाई मालूम है उसके और अंकल के बारे में, पर पिंकी प्रिटेंड कर रही है कि उसे कुछ मालूम ही नहीं है। आखिरकार पिंकी का प्लान क्या है, मुझे इसके बारे में सोचना होगा और देखना होगा पिंकी आखिर करने वाली क्या है। आगे पिंकी लू के पास जाती, उससे अच्छे से बात करती और कहती है अगर तुम्हें किसी चीज की जरूरत पड़े तुम मुझसे कह सकते हो। तो लू कहता है मुझे एक चीज़ की ज़रूरत है, क्या तुम मेरा क्रेडिट कार्ड पहले ही पेमेंट कर सकती हो? जब मेरा पेमेंट आएगा मैं तुम्हें रिटर्न कर दूंगा। तो पिंकी कहती है ये काम हो जाएगा। आगे लोग कहता है मुझे और एक काम करवाना है, मुझे एक टीवी प्रोग्रामर से मिलना है, क्या तुम मेरी हेल्प कर सकती हो? उसके बारे में रात्रि जानती है। तो पिंकी कहती है हाँ मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगी, तुम टेंशन मत लो। तो लोग काफ़ी खुश हो जाता है। और ये सब कुछ रिया देख रही होती है कि पिंकी लोग की काफ़ी हेल्प कर रही है, आखिरकार ये करना क्या चाहती है। आगे पिंकी रात्रि को कॉल करती है और उससे बात करना चाहती है, पर कॉल अपन उठाता है और पिंकी से सारी बातें बता देती है कि मुझे किसी से मिलना है, क्या तुम हमारी हेल्प कर सकते हो? तो अपन कहता है ठीक है मैं तुम्हारी हेल्प करने को तैयार हूँ। और अपन भी समझ नहीं पाता आखिरकार पिंकी करना क्या चाहती है। आगे पिंकी लोग के पास जाती है और कहती है तुम्हारा काम हो गया और अपन हमारी इसमें हेल्प करेगा क्योंकि वो उस टीवी प्रोग्रामर को काफ़ी जानता है। तो लोग कहता है मैं कितना लकी हूँ कि तुम मुझे मिल गई, तुम्हारी जैसी वाइफ पाके मैं काफ़ी खुश हूँ, तो कि मेरा सारा काम हो जाता और तुम मेरा काम चुटकियों में कर देती हो। अगर रिया की बर्दाश्त की हद पार हो जाती है और वो पिंकी के पास जाती है, उससे बातें करने लगती है और कहती है क्या बात है, तुम अंकल की काफ़ी हेल्प कर रही हो, तुम्हें पता है लोग तुम्हारे बारे में क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि अंकल ने तुमसे शादी की है सिर्फ तुम्हारे पैसे के लिए, वो तुमसे प्यार नहीं करते और तुम दोनों में तो प्यार झलकता भी नहीं है। ते बात सुनकर पिंकी हंसने लगती है और कहती ऐसी कोई बात तो है ही नहीं, मैं तो काफ़ी खुश हूँ कि लो मेरा हस्बैंड है और मैं कैपेबल इतनी हूँ कि मैं अपने हस्बैंड की हेल्प कर सकती हूँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है। ऐसा थोड़ी है कि मुझे उसे पैसे देने पड़ते, मेरे पैसे उसके ही हुए, और ऐसा थोड़ी है कि सिर्फ मैं उसके साथ सोती हूँ, मैं उसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी निभा सकती हूँ क्योंकि वो मेरा हस्बैंड है। और आजकल की लड़कियाँ तो ऐसी करती है, सिर्फ उसके साथ सोती है और एक बैग से ही खुश हो जाती है, सिर्फ उसके पैसों से प्यार करती है जो कि वो उसके लायक रहती भी नहीं है। और पिंकी रिया को टोंट मारती है तो रिया को भी काफी गुस्सा आ रहा होता है, पर वो कोई जवाब दे ही नहीं पा रही होती है। आगे पिंकी रिया के बॉयफ्रेंड के बारे में पूछती है और कहती है वो कब सामने आने वाला ये तो बता। तो रिया कहती है जल्दी वो सबके सामने आएगा और तुम उसे देखते ही रह जाओगी। तो पिंकी रिया को टोंट मारती है और कहती है लगता है वो तुम्हारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है ही नहीं, इसलिए वो तुम्हारे प्यार की भी जरा सी कदर नहीं करता, इसलिए किसी के सामने आने से हिचकिचा रहा है। मुझे नहीं लगता वो तुमसे प्यार करता, वैसे भी सच्चाई ज्यादा दिन तक छुप नहीं सकती, आज नहीं कल तो तुम्हें पता चल ही जाएगा। मुझे तो लगता है उसे सिर्फ तुम्हारे साथ सोने से मतलब है और कुछ भी नहीं, मुझे नहीं लगता है कि वो तुमसे प्यार भी करता है। और ये बात कहकर वो वहाँ से चली जाती है। तो रिया को काफी गुस्सा आता है।
और वो पिंकी के पास जाती है और कहती है तुम्हें क्या लगता है तुम इस तरह मेरे सामने मूर्खपना दिखाओगी तो मुझे पता नहीं चलेगा, तुम्हें सारी सच्चाई पता चल गई है। पिंकी कहती है तुम किस बारे में बात कर रही हो, मुझे तो कुछ पता ही नहीं है। तो रिया कहती है अच्छा तुम्हें नहीं पता है, मैं तुम्हें बताऊं क्या बात है। बात यह है कि मैं अंकल के साथ सो चुकी हूँ तुम्हारे हस्बैंड के साथ। तो ये बात सुनकर पिंकी हंसने लगती है और कहती है ये बकवास करने से क्या होगा, तुम उसके साथ सो गई, इस तरह तो ढेर सारी लड़कियां उसके पास सोती होंगी, इससे मुझे क्या, मैं ही उसकी पत्नी हूँ, तुम तो नहीं हो। रिया कहती वो मुझसे प्यार करता है, मैंने उसके साथ यहाँ वहाँ हर जगह वो सब कुछ किया है जो तुमने नहीं किया है। तुम्हें क्या लगता है अंकल तुमसे प्यार करते? बिल्कुल नहीं, वो मुझसे प्यार करते हैं। पिंकी कहती है अच्छा ऐसी बात है, उनकी पत्नी मैं ही कहलाऊंगी और इस घर की भी ऑनर मैं ही हूँ, तुम नहीं, तुम कुछ भी नहीं उसके सामने, तुम एक चींटी के बराबर हो, आज नहीं कल तुम इस घर से बाहर निकाली जाओगी। रिया कहती अच्छा ऐसा होगा,
ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, तुम देख लेना। पिंकी कहती है अच्छा देखते हैं क्या होता है, फिर तुम देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूँ। और पिंकी हंस हंस के रिया से बातें कर रही होती, रिया को जानबूझ के और उकसाने की कोशिश कर रही होती। रिया को काफी गुस्सा उठ रहा था पिंकी की बातें सुनकर। रिया ये भी कहती अब तो तुम अपने हस्बैंड को मेरे साथ शेयर करोगी ना, क्योंकि वो तो मेरा भी हस्बैंड है। पिंकी कहती है अच्छा वो तुम्हारा कभी नहीं होगा, वो मुझसे ही प्यार करता है, तुमसे नहीं। देखोगी इसका प्रूफ मैं तुम्हें दिखा सकती हूँ। आगे पिंकी कहती है तुम मेरे रूम का बेडशीट चेंज करो, समझी तुम, मैं इस घर की मालकिन हूँ। रिया कहती है मैं बेडशीट चेंज नहीं करूंगी, तुम खुद ही कर लो, और ये बात मैं जाके अंकल को भी कह सकती हूँ। पिंकी कहती है ठीक है। आगे पिंकी बाहर जाती है और रिया की मॉम से कहती है आप आके मेरी मदद कर दीजिए, मैं बेडशीट चेंज करने वाली हूँ। तो लू कहता है तुम क्यों बेड चेंज करोगी, ये तो रिया का काम है, रिया ये करेगी। और रिया को वो आदेश देता है बेडशीट जाके चेंज करो, समझे तुम। तो रिया को मजबूरन बस जाके बेडशीट चेंज करना पड़ता है और पिंकी यहाँ पे जीत जाती है। और पिंकी रिया से कहती है देखा तुमने, लू किसकी बात सुनता है, वो मेरी बात सुनेगा ना कि तुम्हारी। आगे रिया बेडशीट चेंज करने के लिए पिंकी के रूम में जाती है पर उसकी चादर को ऊपर उसे कुचलने लगती है और कहती है मैं यही जाके इसके बेड पे बिछाऊंगी, मुझसे बेडशीट चेंज करवा रही थी, मैं इस घर की मालकिन हूँ, समझते क्या अपने आप को। तब इधर से रिया की मॉम आ जाती है और कहती है तुम्हें पिंकी का एहसान मानना चाहिए, उसे तुम्हारे साथ कभी गलत नहीं किया, उसे तुम्हें बहन की तरह माना और तुम्हें पाला पोसा भी, और तुमने उसके साथ गद्दारी की और तुम अभी भी सुधर जाओ, नहीं तो तुम्हारे साथ बहुत कुछ बुरा होने वाला। रिया कहती है आप यहाँ मुझे समझा रही है, मुझे समझ में आ गया मुझे क्या करना है, आप मुझे ज्ञान मत दीजिए। तो ये बात सुनकर रिया की मॉम पगला जाती है और कहती है तुम पागल हो चुकी हो, तुम्हारा दिमाग तुम्हारे पास नहीं है, विनाश काले विपरीत बुद्धि, तुम्हें गलत राह पे जा रही हो। पर रिया को कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। आगे पिंकी लू के साथ सोई भी रहती है पर उसके साथ सोते हुए उसे घिना रही होती है, पर वो मजबूरी में उसके साथ रहती है और वो कुछ से कुछ सोच रही होती है उसके साथ ये सब कुछ क्या हो गया, वो लू से कितना प्यार करती थी पर लू ने उसे धोखा दे दिया। अगले दिन लू और पिंकी दोनों सज धज के उस मीटिंग में जा रहे होते हैं। तभी नोन आके कहती है आप दोनों काफी अच्छे लग रहे हैं कि तभी रिया भी आती है और टोंट मारती है उन दोनों के बातों को सुनकर। आगे रिया अपना पर्स दिखाने लगती है और कहती है मेरा पर्स बहुत ही सुंदर है ना पिंकी। पिंकी को जानबूझ के वो जलाने की पूरी कोशिश कर रही होती है। तो लू भी ये सब कुछ देखकर शॉक्ड हो जाता है क्योंकि लू ने रिया से कहा था तुम ये बात किसी को नहीं बताओगी कि मैंने ये तुम्हें पर्स दिया है, और वहां पर रिया बार बार इतरा इतरा के यही सारी बातें कहने लगती है। आगे लू कहता है मैं तुम्हें अपने साथ मीटिंग में लेके नहीं जाऊंगा, समझी तुम। तो रिया कहती मैं आपके साथ जाने वाली भी नहीं हूँ, मुझे लेने के लिए कोई और आ रहा है। और रिया उन लोग के सामने अपोन से बात करती और कहती तुम आ गए क्या। तो ये बात सुनकर पिंकी शॉक्ड हो जाती और वो अपोन से मिलने के लिए जाती और कहती तुम ये क्या कर रही हो, तुम्हें पता है ना वो किस टाइप की लड़की है, वो तुम्हारे साथ भी कुछ कर सकती है। तो अपोन कहता है तुम मेरी टेंशन मत लो, मैं तुम्हारा रास्ता नहीं रोक रहा हूँ, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ और तुम्हारे लिए खड़ा होना चाहता हूँ, समझी तुम, इसीलिए तुम मेरी तरफ से टेंशन मुक्त रहो। और पिंकी का सपोर्ट के लिए अपोन वहाँ पे आता है तो पिंकी को भी उसकी बात माननी पड़ती है। आगे अपन घर के अंदर जाता और रिया की मॉम से परमिशन मांगता है कि मैं रिया को साथ में लेके जा रहा हूँ डिनर पे, क्या आंटी मैं लेके जा सकता हूँ?
तो रिया की मॉम कहती है हाँ आप लेके जा सकते हैं, पर यहाँ पे अंकल ऑब्जेक्शन लगाने वाले होते हैं, पर वहाँ पे पिंकी आ जाती है जिस वजह से लू कुछ नहीं कर पाता और लू पिंकी के साथ चला जाता है।
और अपन रिया से हंस हंस के बातें कर रहा होता है। ये सब कुछ देखकर लू को काफी गुस्सा आ रहा होता है।
आगे अपन रिया से पूछता है तुम्हें कहाँ जाना है ये बताओ। तो तो रिया ये देखने लगती है कि लू कहाँ पे है, क्योंकि उसने उसके मोबाइल में ट्रैकर डिवाइस को एक्टिव कर दिया था, वो जहाँ कहीं भी रहेगा तो उसे पता चल जाएगा। तो रिया कहती मुझे यहाँ पे जाना है, यहाँ से टर्न ले लो। तो अपन भी उसकी बातें सुन रहा होता है
और वो जहाँ कहती है वहाँ गाड़ी को लेके जा रहा होता है।
इधर पिंकी और लू दोनों ही मीटिंग कर रहे होते हैं और लू अपनी पूरी कोशिश कर रहा होता है कि उस टीवी प्रोग्रामर को सारी बातें बता दे और उसके प्रोजेक्ट को वो एक्सेप्ट कर ले।
कि तो यहाँ पर रिया और अपन दोनों ही आ जाते हैं। तो रिया कहती है क्या भाग है कि हम तुमसे फिर टकरा गए, मुझे नहीं पता था कि आप लोग यहीं पे हैं अंकल। तो वहाँ पर रिया इतना इतना के बातें करने लगती है और रिया कहती है हमें कोई और टेबल जाके देखना चाहिए। तो वहाँ पे लू कहता है कि ये कोई आम रेस्टोरेंट नहीं है, यहाँ पे पहले ही सारे टेबल बुक है, तुम लोग यहीं पे आके लंच कर लो। कि तभी उधर से जरीन का सेक्रेटरी आ जाता है और वो कहता है सर आपके लिए एक टेबल खाली है। ये बात सुनकर अपन तो शॉक्ड हो जाता है और कहता है अच्छा आप क्या मुझे जानते हैं? तो वो कहता है मैं आपको जानता हूँ, इसीलिए तो मैं आपके लिए सारी बातें बता रहा हूँ और आपकी कदर भी कर रहा हूँ, सर मेरे साथ चलिए। तो अपन और रिया उसके साथ साथ चले जाते हैं, क्योंकि वो बंदा जरीन का खबरी रहता है।
क्योंकि
अपन क्या करता है उसके बारे में सारी डिटेल जानने के लिए उसे वहाँ पे रखा गया रहता है। तो अपन कहता है तुम ध्यान से सुनो, मैं जानता हूँ कि तुम मेरे डैड के चमचे हो, लेकिन तुम अगर मेरे बारे में कुछ ही मेरे डैड को बताया तो उसके बाद तुम मत सोचना कि मैं क्या करूँगा, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, इसीलिए मुझसे दूर रहना। और ये बात तो जरा पता रहनी भी नहीं चाहिए कि मैं किसी लड़की के साथ यहाँ पे आया था। तो ये सारी बातें वो सुन तो लेता है पर उसकी बात नहीं मानता और फोन करके उसके डैड को सारी बातें बता देता है कि अपन किसी लड़की के साथ इस रेस्टोरेंट में आया था।
आगे अपन रिया से कहता है तुम्हें किसी बात का कष्ट तो नहीं है? तो रिया कहती मुझे किसी बात का कष्ट नहीं है।
और अपन रिया से चुपनी चुपड़ी बातें करता है ताकि वो उसके जाल में फंस जाए और कहता है क्या तुम मेरे साथ घूमने के लिए जाओगी तो तुम्हारी मॉम गुस्सा आएगी तो नहीं, या तुम्हारे अंकल पागल तो नहीं हो जाएंगे? तो रिया कहती अंकल क्यों पागल होंगे, मेरी मॉम ने तो इजाजत दे दी थी ना, इसीलिए मैं आपके साथ घूम रही हूँ।
इधर लोग काम कर रहा होता है पर उसका ध्यान काम पे नहीं रहता है और ये सब कुछ पिंकी देख रही होती है। आगे रिया पिंकी को कॉल करती है और कहती है आपको क्या लगता है अंकल बिजी होंगे, वो जरा से नहीं, वो मेरे बारे में सोच रहे होंगे। और टोंट मार के वो फोन कट कर देती है। तो पिंकी को काफी बुरा लगता है पिंकी ये भी देखती है कि लू रिया के लिए काफी परेशान हो रहा है, अभी तक वो घर वापस नहीं आई है।
और
आगे रिया को मैसेज भी करता है लू, पर वो रिप्लाई नहीं करती है। तो लू काफी गुस्से में रहता है और वो बाहर जाता है और पिंकी के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करने लगता है, उसके साथ वो सोने की कोशिश करने लगता है पर पिंकी उसे हटा देती है। तो लू उस पर भड़कने लगता है और कहता है तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो, हम वाइफ हस्बैंड है, हम दोनों एक दूसरे के साथ तो सो ही सकते हैं ना, इसमें गलत क्या है? तो वो पिंकी कहती है मैंने कब कहा कि गलत क्या है, पर तुम मुझसे गुस्सा में बात क्यों कर रहे हो? तो लू कहता है तुम यहाँ पे अकेले सो, मैं जा रहा हूँ टीवी देखने के लिए, और वो गुस्सा करके वहां से चला जाता है। तो पिंकी ये सब कुछ देखकर दुखी हो जाती है।
आगे अपन और जानबूझ के लेट कर रहा होता है, रिया को बाहर में टहलाने के लिए लेके जाता और कहता है, तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं, तुम मेरे साथ इतना घूम रही हो? रिया कहती, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे तो अच्छा लग रहा है। आगे अपन रिया को घर छोड़ने के लिए आता है तो रिया यहाँ पे नौटंकी करती है और वो कहती है, मुझे गाड़ी की सीट बेल्ट नहीं खोल रही है, क्या आप उसे खोल सकते हैं? तो अपन उसका सीट बेल्ट खोलने के लिए जाता है, तभी ये सब कुछ लू देख लेता है और वो जाके अपन पर गुस्सा दिखाने लगता है और कहता है, तुम ये क्या कर रहे हो, तुम्हें ये सब कुछ नहीं करना चाहिए। तो रिया अंकल को शांत करने लगती और कहती है, अपन कुछ नहीं कर रहा था, बस वो मेरी सीट बेल्ट खोल रहा था क्योंकि वो फंस गई थी। और अपन अपनी सफाई में कहता है, मैं खुलेआम कुछ भी नहीं करता हूँ और मैंने रिया के साथ कुछ भी नहीं किया, पर आपको गुस्सा किस बात का आ रहा है ये बताइए। एक बुरा इंसान बुरे इंसान की तरह ही सोच सकता है, मैं एक अच्छा इंसान हूँ, मैं कभी भी गलत नहीं करूँगा। तो लोग कहता तुम मुझे बुरा इंसान कह रहे हो, और उसे कस के एक घुसा मार देता है और अपन पर चिल्लाने लगता है और कहता है, आज के बाद तुम रिया को कहीं बाहर लेके नहीं जाओगे, समझे तुम, और रिया से दूर रहो। तो अपन कहता है, रिया सिंगल है, मैं इससे दूर क्यों रहूँ, मैं इसके पास जाऊंगा, तुम क्या कर लोगे। और अपन उसे गुस्सा दिलाने लगता है, पर वहाँ पे रिया की मॉम कहती है, तुम अब यहाँ से चले जाओ। तो अपन वहाँ से चला जाता और ये सब कुछ पिंकी देख रही होती है कि लू रिया के लिए कितना पागल हो रहा है।
आगे अपन पिंकी को मैसेज करता और कहता है, तुमने देखा ना अपनी आंखों से अपने हस्बैंड की करतूत, फिर भी तुम वहाँ रहना चाहती हो? पिंकी कहती है, हाँ मुझे पता है, मैंने देखा, अब देखो मैं कल क्या करती हूँ।
आगे रिया की मॉम लू से कहती है, आप शांत हो जाइए, आप इस तरह व्यवहार कर रहे हैं, पिंकी जाग जाएगी और ये सब कुछ सुन लेगी, उसके बाद क्या होगा आप जानते हैं ना। तो लू डर जाता और वो शांत होकर वहाँ से चला जाता है। पर रिया अपने चाल से बाज नहीं आती और कहती है, मैं तो अपने पापों की प्रायश्चित कर रही थी, मुझे क्या, ये सब कुछ तो होना अनिवार्य था।
अगले दिन पिंकी एक प्लांट पे पानी दे रही होती है, तो रिया वहाँ पे आती है और उसे चिढ़ाने की कोशिश करती है और कहती है, देखा लू मुझसे कितना प्यार करता है, उसने मेरे लिए स्टैंड लिया। तो ये बात सुनकर पिंकी हंसने लगती है और कहती है, अच्छा ये बात है, तुम्हें क्या लगता है उसका प्यार सिर्फ तुम्हारे लिए या मेरे लिए और किसी के लिए भी हो सकता है, तुम देखो अब तुम्हारे साथ क्या होता है। और ये बात करके पिंकी अंदर चली जाती और लू को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है। तो ये बात सुनकर लू काफी खुश हो जाता है और वो नुम को भी सारी बातें बताने लगता है और उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता और कहता है, मिठाई बांटो कि मेरी बीबी प्रेग्नेंट हो चुकी, अब मेरा बेबी भी आने वाला है। पर रिया को इन सारी बातों से खुशी नहीं होती है और वो काफी सदमे में चली जाती है क्योंकि उसके मनसूबे पर तो पानी फिर जाता है कि लू उससे प्यार करेगा, अब वो उससे प्यार नहीं करेगा, वो अपने बच्चे से प्यार करेगा। और पिंकी लू के करीब जा जाके जला रही होती है।
वेल आगे पिंकी रिया से कहती तुम्हें क्या लगता है कि लू तुम्हारे पास जाएगा? ऐसा कभी नहीं होगा, मेरे पास एक जुगाड़ है, तुम्हें जान के तो बड़ी खुशी होगी, जानना चाहोगी? रिया कहती तुम कहना क्या चाहती हो? तो पिंकी कहती मैं प्रेग्नेंट हूँ। और ये बात सुनकर लू काफ़ी खुश होगा, तुम देखो अब वो तुम्हारे तरफ तो देखेगा भी नहीं। तो रिया कहती ऐसा नहीं हो सकता है, तुम झूठ कह रही हो। तो वो सीधा लू के पास जाती है और कहती है मैं प्रेग्नेंट हूँ और ये रहा रिपोर्ट। ये सब कुछ देखकर लू काफ़ी खुश हो जाता है और वो रिया की मॉम को ही बुलाता है और कहता है कि मेरी बीवी प्रेग्नेंट है, मैं बहुत खुश हूँ। पर इस बात से रिया काफ़ी खफा रहती है और कहती ऐसा नहीं हो सकता, ये झूठ कह रही है।
आपके पास रिपोर्ट है? तो पिंकी उसे रिपोर्ट भी दिखाती है और कहती है ये देखो। ये सब कुछ देखकर वो काफी गुस्से में रहती है। अगर ये अपने रूम में जाती है और सामान की तोड़फोड़ करने लगती है तो उसकी माँ उसके पास आती समझाती है और कहती है कि तुम लोग के साथ जो भी रिश्ता बना रही उसे तोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बिल्कुल सही नहीं है। क्या तुम उसकी रखेल बन के रहना चाहती हो? वो तुम्हें कभी नहीं अपनाएगा। तो रिया कहती है पिंकी प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, वो झूठ कह रही है। तो रिया की मॉम कहती है तुम्हारे सामने रिपोर्ट थी, वो झूठ कैसे कह रही है, तुम पागल हो चुकी हो, हमें यहाँ नहीं रहना चाहिए, हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। तो फिर रिया के दिमाग में एक आइडिया आता है और कहती है हाँ मॉम हमें यहाँ से जाना चाहिए, और वो अपने मॉम को गले लगा लेती है क्योंकि वो ये प्लान बनाती है जानबूझ के वो यहाँ से जाएगी तो लू उसे रोकेगा ही ना। आगे पिंकी अपने प्लान पे काम करने लगती है और वो लू के पास जाती है और उसे इमोशनली ब्लैकमेल करती है और कहती है मैंने एक नुकसान कर दिया, उसके लिए मुझे दस मिलियन मॉन चाहिए, क्या तुम मुझे दोगे? तो लोग कहते हैं मेरे पास इतने सारे पैसे नहीं है, मैं तुम्हें कहाँ से दूंगा? तो पिंकी कहती है मैंने गलती कर दी इसलिए मुझे इतने सारे पैसे चाहिए और मैं अपनी मॉम से नहीं मदद नहीं मांग सकती, अगर मैंने उन्हें कहा तो उन्हें हार्ट अटैक भी आ सकता है, इसलिए मैं उनसे मदद नहीं ले सकती, प्लीज़ तुम मेरी हेल्प कर दो। तो लोग कहता तुम ही बताओ मैं इतने सारे पैसे कहाँ से लाऊं? तो पिंकी कहती है तुम ये घर के प्रॉपर्टी मुझे दे दो, मैं इसे मॉर्गेज कर दूंगा और इससे मुझे इतने सारे पैसे आ जाएंगे और मेरा काम बन जाएगा, और लो मैं तुम्हें ये पैसे एक महीने में वापस कर दूंगी, प्लीज़ लो मेरी हेल्प कर दो। तो लो उसकी बातों में आ जाता है और वहाँ पर पिंकी नाटक करती है कि उसे चक्कर आ रहा है और कमजोरी लग रही है। तो लोग कहता है ये हमारे बच्चे के लिए सही नहीं है, तुम इतना टेंशन मत लो, मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा और मैं तुम्हें पेपर दे दूंगा। और ये सब कुछ रिया देख रही होती है और ये सब कुछ देखकर रिया काफी खुश हो रही होती है कि पिंकी के साथ प्रॉब्लम है। आगे पिंकी वो पेपर लेके जा रही होती है तभी रिया उसके सामने आती है और कहती है क्या बात है, तुम तो समस्याओं से घिरी हुई हो, तुम क्या करोगी, ना ही तुम्हारा हस्बैंड तुमसे प्यार करता है और तुम ना इस घर में रहने लायक हो, तुम यहाँ से चली क्यों नहीं जाती हो हमारी लाइफ से। तो पिंकी कहती कोई बात नहीं, वो मुझसे प्यार नहीं करता तो कोई मतलब नहीं, पर मेरे बच्चे से तो प्यार करेगा ही ना, उसे अपने बच्चे से काफी प्यार है, तुम देख लेना वो तुम्हारा नहीं होगा। तो रिया कहती है अच्छा ऐसी बात है, और उसे वो टॉन्ट मार के वहां से चली जाती है। तो पिंकी भी उसकी बातों का जवाब देके स्माइल करके वहां से चली जाती है।
आगे अपन राती से कहता तुमने कोई ना कोई खिचड़ी पकाई है पर तुम मुझे नहीं बता रही, मुझे बताओ बात क्या है। तो राती से सारी बातें बता देती है कि पिंकी ने उससे झूठी रिपोर्ट बनवाई है प्रेगनेंसी की, क्योंकि पिंकी प्रेग्नेंट नहीं रहती है, और उसे कॉल करके सारी बातें कहती है। तो राती कहती ठीक है मैं तुम्हारा काम कर दूंगी। तो अपन कहता है तुम दोनों मिलकर सारा काम कर लेती हो और मुझे नहीं बताती हो। तो रात्रि कहती पिंकी ने मना किया था तुम्हें बताने से क्योंकि तुम्हारा इसमें कोई काम ही नहीं था। कुछ देर बाद पिंकी वहाँ पे उस घर के पेपर लेके आ जाती और रात्रि को कहती तुम्हें क्या करना है पता है ना। रात्रि कहती तुम इसकी टेंशन मत लो, मैं इसका इंतजाम कर लूंगी। आगे अपन पिंकी के पास जाता और कहता है तुमने आगे का क्या सोचा है, तुमने तो काफ़ी अच्छा प्लान बनाया है उसे बर्बाद करने का, तो क्या तुम उससे प्यार करती हो, क्या तुम उसके पास वापस चली जाओगी? पिंकी कहती है मैं उसके पास वापस नहीं जाऊंगी, मैं उससे बदला लेके रहूंगी। जब उसे पता चलेगा कि मैंने उसे धोखा दिया, उसका काम उसके पास नहीं रहेगा, ना ही उसके घर उसके पास रहेगी, उस तब पता चलेगा कि धोखा क्या होता है। और एक दिन मैं एक नए बॉयफ्रेंड के साथ उसके सामने जाऊंगी उसे जलाने के लिए। तब कहता है तुम मुझे अपना बॉयफ्रेंड बना लेना। ये बात सुनकर पिंकी हंसने लगती है और कहती क्या मजाक चल रहा है, एक्चुअली अपन उससे प्यार करता है पर ये बात उसे बता ही नहीं पाता है। आगे अपन ये भी कहता है क्या तुमने और भी प्लान बनाया है, ये तो बताओ। तो पिंकी कहती है हाँ मैंने बनाया है, आज रात मैं घर नहीं जाऊंगी और मैंने वहाँ पे चारों तरफ कैमरा सेट कर दिया। वो दोनों एक दूसरे के साथ तो
रात में गुलछर्रे उड़ाएंगे ही ना, वो सारी चीज़ रिकॉर्ड हो जाएगी। ये सब कुछ मेरे पास सबूत रहेगा ताकि मैं उसे कोर्ट में पेश कर सकूँ। तो अपन कहता है तब तो तुम्हें बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनना पड़ेगा, क्योंकि तुम्हें पता है तुम्हारे हस्बैंड की करतूत देखने के बाद तुम्हारा क्या हाल होने वाला है। आगे लोग काफ़ी परेशान रहता है क्योंकि रिया और रिया के माँ ने कहा कि वो अब यहाँ पर रहना नहीं चाहते, वो लोग कहीं और चले जाएंगे रहने के लिए। ये सारी बातें सोचकर वो परेशान हो जाता है। उसे मैसेज करके बुलाता भी, पर रिया उसके मैसेज को इग्नोर करती और ये सब कुछ वो जानबूझ के कर रही होती है। तो लू उसके रूम में जाता है और वो रिया से बात करना चाहता है, पर वो सोई भी रहती है तो वहाँ से वो चला जाता है। कुछ देर बाद रिया उसके रूम में आती है और कहती है क्या बात करनी है आपको मुझसे बताइए, मुझे तो नहीं लगता कोई बात भी करनी होगी आपको। तो लोग कहता है तुम यहाँ से कहीं मत जाओ, ये घर तुम्हारा है, तुम्हें पता है तुम यहाँ पे बचपन से रह रही हो। तो रिया कहती है मैं यहाँ पे क्यों रहूँ, क्योंकि आप मुझसे प्यार नहीं करते हैं। तो लोग कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ, पिंकी को तो बच्चा होने वाला है, बस मुझे बच्चे से मतलब है, मैं उससे प्यार नहीं करता हूँ, तुम्हें पता है वो प्रेग्नेंट है, उसके साथ तो मैं कुछ कर भी नहीं सकता हूँ। तो ये बात सुनकर रिया काफ़ी खुश हो जाती और दोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने लगते हैं और लू रिया को Kiss कर लेता है। वेल आपको यहाँ पे इन दोनों का भरपूर रोमांस भी देखने को मिलेगा और इन दोनों की करतूतें सारी चीज कैमरे में रिकॉर्ड हो रही होती है, जो कि पिंकी ने चारों तरफ कैमरा को सेट किया हुआ रहता है। अगले दिन पिंकी रेडी हो जाती है और वो घर जा रही होती है। तब कहता है क्या तुम्हें पता है तुम क्या देखने जा रही हो, क्या मैं तुम्हारे साथ चलूं? पिंकी कहती नहीं तुम मेरे साथ मत चलो, मैं ये सब कुछ अकेले ही हैंडल कर लूंगी। तो उसे गले लगा लेता। अपन कहता है जब तुम्हें मेरी जरूरत पड़ेगी तो मैं तुम्हारे लिए एनी टाइम अवेलेबल होऊंगा, तुम मुझे एक कॉल करोगी मैं तुम्हारे पास आ जाऊंगा। तो पिंकी कहती है अगर ऐसी नौबत पड़ेगी तो मैं तुम्हें जरूर कॉल करूंगी। और वहां से ये बात कह के पिंकी चली जाती है। आगे पिंकी घर जाती है
तो वो रिया के मॉम से पूछती है रिया कहाँ पे है, तो रिया की मॉम बताती है वो शॉपिंग पे गई है। तो पिंकी कहती है अच्छा लू ने पैसे दिए हैं ना। तो रिया की मॉम कहती है हाँ। ये बात सुनकर उसे काफ़ी गुस्सा उठता है। आगे वो अपने रूम में जाती है और वो लैपटॉप निकालती है और कैमरा को अटैच करती है और सारी चीज़ें देख लेती है, जिसे देखकर उसके पैर तले जमीन खिसक जाते हैं कि उसके हस्बैंड ने कल रात रिया के साथ रात गुजारा। ये सब कुछ देखकर वो काफ़ी सदमे में चली जाती है और वो काफ़ी दुखी भी हो जाती है कि तभी उधर से रिया रूम में टपक पड़ती है तो सब कुछ छुपा लेती है पिंकी। आगे रिया अपना सारा सामान बेड पे पटक देती है और कहती है ये रूम तो अब मेरा होगा क्योंकि मैंने तुम्हारे हस्बैंड के साथ रात गुजारी और वो मेरा हस्बैंड है, तुम्हारा नहीं, समझी तुम, तुम यहाँ से निकल जाओ। तो पिंकी कहती है ये बात तुम क्या मुझे बता रही हो, मुझे तो कुछ जानना ही नहीं तुमसे। और ये बात कही वो बाहर निकल जाती है। और पिंकी रिया को गुस्सा दिलाने का ढेर सारी बातें कहती है, जिस वजह से रिया को काफी गुस्सा उठ जाता है और पिंकी कैमरा के सामने जाके खड़ी हो जाती है। तो रिया गुस्से में जाके उसे धक्का मार देती है, जिस वजह से उसका एक्सीडेंट हो जाता है और उसे चोट भी लग जाती है। तब रिया की मॉम आती है और कहती है पागल लड़की तुमने ये क्या कर दिया, तुम्हें ये सब कुछ नहीं करना चाहिए, तुम्हें नहीं पता कि पिंकी प्रेग्नेंट है। पर रिया को कोई घंटा फर्क नहीं पड़ता और वो हंस रही होती है। आगे पिंकी को हॉस्पिटल लेके जाया जाता है और उसकी हालत काफी खराब रहती है और ये सब कुछ देखकर लू काफी परेशान हो जाता है और वो कहता है पिंकी तुम ठीक हो जाओगी, टेंशन मत लो। पर पिंकी का तो ये सब कुछ प्लान रहता है लू को धोखा देना।
क्योंकि लू ने उसके साथ बहुत ही गलत किया। आगे लू डॉक्टर से कहता है, ये प्रेग्नेंट है, आप इसकी चेकअप बहुत ही अच्छे से कीजिएगा और इनकी देखभाल भी कीजिएगा। आगे रिया अपनी मॉम को कहती है, किसी ने मुझे धक्का देते हुए नहीं देखा, इसीलिए आप ये बात मत कहिएगा, बस इतना कहिएगा कि पिंकी का एक्सीडेंट हो गया जिस वजह से वो घायल हो गई। आगे लू रिया से पूछने के लिए भी जाता है आखिरकार पिंकी के साथ क्या हुआ था। तो रिया कहती है, मॉम ने कहा था कि उसे ऊपर नहीं जाने के लिए, पर वो वहाँ पे गई और खुद ही गिर गई, हम लोगों ने कुछ भी नहीं किया। लू को रिया की बात पर बिलीव नहीं होता है। आगे ये लोग आपस में बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी तो शशि आती है और कहती है, लू तुम ठीक हो ना, तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया था, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? तो लू कहता है, मुझे कुछ नहीं हुआ, तुम्हें किसने कॉल किया? तो शशि कहती मुझे बस कॉल आया था इसीलिए मैं यहाँ पे भागी भागी आ गई। तो रिया कहती क्या बात है, अगर लोगों को कुछ होता भी तुम दौड़ी दौड़ी क्यों आई ये बताओ, तुम ये काम कर रही थी किसी पैसे दे रही थी, क्या तुम इसके साथ सोना चाहती हो? तुम मेरे हस्बैंड को छीनना बंद करो, ये तुम्हारा हस्बैंड नहीं है, ये मेरा है। तो शशि कहती मुझे बच्चों से मुंह नहीं लगना। तो वहाँ पे रिया शशि के बारे में गलत सलत कहने लगती है, उसे गाली देने लगती है कि तभी लू को गुस्सा आ जाता है, उसे कस के एक थप्पड़ मार देता है। तो रिया कहती तुमने इस लड़की के कारण मुझे मारा, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? और वो शशि को भी एक थप्पड़ मार देती है। शशि को काफ़ी गुस्सा आ जाता है तो लू उसे पकड़ता है रिया को और शशि उसे कस के दो तीन थप्पड़ घींच देती है। और ये सब कुछ अपन और रात्रि दोनों ही देख रहे होते, उन्हें बड़ा ही मजा आ रहा होता है कि इन दोनों ने मिलकर पिंकी के साथ बहुत ही गलत किया, अब इन लोग के साथ गलत होना तो बहुत ही अच्छी बात है। मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है इन लोग की लड़ाई को देखकर। काश पिंकी भी रहती, उसे भी अच्छा लगता। आगे इन लोग की लड़ाई को रिकॉर्ड भी किया जा रहा होता है।
इधर डॉक्टर पिंकी से पूछते हैं आप तो प्रेग्नेंट नहीं है, फिर आपने झूठ क्यों कहा? तो पिंकी कहती आप जाके सारी सच्चाई सभी को बता दीजिए कि मैं प्रेग्नेंट नहीं हूँ।
आगे डॉक्टर बाहर आते हैं तो लोग कहता है कि मेरा बच्चा और मेरी बीवी कैसे हैं? तो डॉक्टर बताते हैं कि आपकी बीवी खतरे से बाहर है, पर आपका बच्चा तो है ही नहीं, वो प्रेग्नेंट नहीं थी। ये बात सुनकर रिया काफ़ी खुश हो जाती है, पर लू शॉक्ड हो जाता है कि पिंकी ने उससे झूठ क्यों कहा। कि तभी उधर से रात्रि और अपन दोनों ही आ जाते हैं। तो रात्रि कहती जैसी करनी वैसी भरनी, उसका फल तो तुम लोग को मिलके ही रहेगा। आगे से पिंकी से मिलने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे लू कहता है मुझे तुमसे बात करनी है। तो वहाँ पे रात्रि और अपन कहते हैं हम तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकते क्योंकि मुझे इस लू पे जरा सा भरोसा नहीं है। तो पिंकी कहती तुम लोग बाहर जाओ, मैं इससे बात करती हूँ। तो वो दोनों वहाँ से बाहर निकल जाते हैं।
आगे लू कहता है पिंकी से तुमने मेरे साथ ये सब कुछ क्यों किया? तो पिंकी कहती मैंने तुम्हारे साथ क्या किया बताओ, तुमने मेरे साथ क्यों किया ये बताओ। तुम एक नौकरानी के साथ सो रहे थे तो वो भी मेरे पीठ के पीछे, तुम्हें ऐसा करना चाहिए था, तुमने मुझे धोखा दिया और तुम मुझसे पूछ रहे हो कि मैंने तुम्हें धोखा दिया, अब पता चला कैसा लगता है। और ये सारी बातें सभी सुन रहे होते क्योंकि वो लाइव चली जाती है, पर इसका खबर लोगों को नहीं रहता है और पिंकी उसकी सारी पोल खोल देती है। आगे पिंकी वहाँ पे तोड़ फोड़ करने लगती है और कहती है लू प्लीज मत मुझे मत मारो मत मारो, पर लू उसे कुछ कर नहीं रहा होता और जानबूझ के पिंकी करती है ताकि उसका नाम खराब हो और ये सब कुछ वो पब्लिक की सबको दिखाने लगती है। तो लोग कहते हैं तुम मुझे बर्बाद करना चाहती हो है ना? तो पिंकी कहती है हाँ बिल्कुल तुम बर्बाद हो ही जाओ क्योंकि तुमने मुझे बर्बाद कर दिया। आगे लोग पिंकी को डांटने लगता है ये सब कुछ कारनामा जानने के बाद कि तभी वो चिल्लाने लगती अपन रात्रि अंदर आते, वो दोनों अंदर आते और लू को अपन धक्का दे देता है और कहता है तुम इससे दूर हो, अगर तुमने इसके साथ कुछ भी किया तो तुम्हारी खैर नहीं।
आगे पिंकी कहती मुझे तुमसे डिवोर्स चाहिए, मैं तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहती हूँ। ये बात सुनकर रिया काफ़ी खुश हो जाती है। तो लू कहता मैं तुम्हें डिवोर्स नहीं दूंगा।
क्योंकि लॉयर भी मेरी बात सुनेगा। पिंकी कहती है ये सब कुछ मैंने लॉयर से पूछ के ही किया है, इसलिए मैंने तुम्हें बर्बाद कर दिया। अब मेरे पास तो सबूत भी है, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हारी और रिया की वीडियो को पोस्ट कर दूंगी, उसके बाद तुम कहीं भी मुंह दिखाने लायक नहीं रहोगे। वैसे तुम्हारी काफी बदनामी हो चुकी है और करवाना चाहते हो तो वो भी मैं कर दूंगी। तभी उसे निक का कॉल आता है और लू को कहता है कि मैं तुम्हारे साथ काम नहीं कर सकता क्योंकि तुम्हारी इमेज काफी खराब हो चुकी है, पूरी मीडिया में तुम्हारे नाम को लेकर थू थू कर रहे हैं, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ काम नहीं कर सकता हूँ। और उसे वो एक और नुकसान हो जाता है लू को। और लू ये सब कुछ देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और पिंकी कहती है मुझे तुमसे डिवोर्स चाहिए और तुम मुझे डिवोर्स दोगे। आगे लू घर जाता है तो रिया वहाँ पे फिर से माइंड वॉश करने की कोशिश करती है और कहती है ये तो अच्छी बात है,
वो तुमसे खुद ही डिवोर्स ले रही है, उसकी डिवोर्स होने के बाद तुम मुझसे शादी कर लेना और मैं तुम्हारी वाइफ कहलाऊंगी। और वो अपनी चिकनी चुपड़ी बातें उसे कहने लगती है, पर लू को जरा सा भी अच्छा नहीं लगता, उसे वो धक्का देता और कहता है तुम मुझसे दूर हो और मुझे अकेला छोड़ दो क्योंकि मैं तुमसे बात करना नहीं चाहता हूँ। और ये बात कहकर लू वहाँ से चला जाता है। तो रिया की माँ कहती है तुम्हें क्या लगता है लू तुमसे शादी करेगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, तुम पागल हो चुकी हो, अभी भी टाइम है सुधर जाओ, नहीं तो तुम्हारे साथ बहुत कुछ होगा। पर रिया टस से मस नहीं होती कहती ऐसा कुछ भी नहीं होगा, लू मुझसे शादी करेगा, आप देख लीजिएगा।
आगे रात्रि और अपन दोनों ही पिंकी को लेकर काफी दुखी रहते हैं कि उसके साथ कितना गलत हो गया। तो पवन कहता है तुम टेंशन मत लो, मैं तुम दोनों के साथ हूँ और तुम्हारी रक्षा मैं खुद ही करूंगा, इसकी तुम टेंशन मत लो। रात्रि कहती वाह मेरा भाई बड़ा हो गया है। अगले दिन रात्रि और अपन के डैड वहाँ पे आ जाते हैं और कहते हैं तुम्हें मैंने कहा था तुम किसी और लड़की के साथ भी नहीं दिखना चाहिए, तुम किसी लड़की के साथ नहीं दिख सकते, तुम मिनिस्टर के बेटे हो, जैसा मैं तुम्हें कहूँगा तुम्हें वैसा ही करना होगा, समझे तुम? तब पवन कहता मैं आपकी बात क्यों सुनूं, आपने मेरी मॉम की बात सुनी थी, मेरी मॉम चल बसी सिर्फ आपकी वजह से, आपके काले करतूतें उन्होंने देख लिया अपनी आंखों से और वो चल बसी। तो जरीन कहता तुम्हारी माँ के साथ जो होना था हो गया, अब तुम मुझसे बकवास मत करो, तुम्हें क्या लगता है तुम मेरे इकलौते बेटे हो? तो पवन कहता मैं आपका इकलौता बेटा हूँ, इसीलिए तो आप बार बार मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि मिनिस्ट्री ज्वाइन कर लो, पर मैं नहीं करूँगा, आप कुछ भी कर लीजिए। तो जरीन को गुस्सा उठ जाता है और वो कहता है तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे जैसे बेटे खड़ा नहीं कर सकता हूँ, मैं ढेर सारे बच्चे पैदा कर सकता हूँ, समझे तुम, मेरे पास तो पैसों में बच्चा आ जाएगा। तो पवन कहता जाके कर लीजिए ना, मुझे क्या सुना रहे हैं। तो वहाँ पर उसे कस के थप्पड़ मारने ही वाला होता है कि रात्रि बीच में आ जाती है और कहती डैड प्लीज कुछ मत कीजिए, प्लीज शांत हो जाइए, मैं अपन को समझाऊंगी। आगे अपन अपने डैड से बदतमीजी करने लगता है और कहता मैं आपकी बात नहीं सुनूंगा, आप एक घटिया इंसान है। सच में उसके डैड एक घटिया इंसान रहते हैं। तो जरीन को और गुस्सा उठ जाता है और वो इस बंदूक निकाल के उसे मारने लगता है। तो पवन कहता मारिए ना मारिए ना, मारने का हिम्मत है आप में। तो रात्रि ये सब कुछ देखकर डर जाती है और वो अपने डैड की पैर पकड़ लेती है और कहती है डैड शांत हो जाइए, मैं अपन को समझाऊंगी, ये मेरी बात सुनेगा। तो उसके डैड कहते हैं आज के बाद तुम किसी भी लड़की के साथ दिखे तो तुम्हारी खैर नहीं, समझे तुम, मैं जैसा कहूँगा तुम्हें वैसा ही करना होगा। और ये बात कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं। आगे अपन को जो चोट लगी हुई रहती है गाल में, तो रात्रि उससे आके मलहम लगाती है और कहती है तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो अपन कहता है आपको पता है दी आप बीच में आ गई, नहीं तो मैं अपने डैड को सबक सिखा के रहता है। तो रात्रि कहती है, तुम शांत हो जाओ, इतना गुस्सा तुम्हारे लिए अच्छी बात नहीं है। अपन कहता है, ठीक है। आगे अपन हॉस्पिटल जाता है पर उसे चोट लगी हुई रहती और ये सारी बातें वो पिंकी को बताना नहीं चाहता है। फिर भी वो हॉस्पिटल जाता है, उसके सोने का वेट करता है। जब वो सो जाती है तो अपन सीधा रूम में जाता है, उसे देखता है कि वो ठीक है कि नहीं। पता भी पिंकी उसका हाथ पकड़ लेती क्योंकि पिंकी सोई भी नहीं रहती है। और पिंकी कहती मुझे सारी बातें मालूम है। तो अपन कहता रात के पेट में कोई बात नहीं पचता, मैंने कहा था कि तुम्हें कुछ ना बताए। तो पिंकी कहती वो मुझे क्यों नहीं बताएगी, वैसे भी तुम्हारे डैड और तुम्हारे बीच तो इसी तरह लड़ाई झगड़ा होते रहते हैं, तुम इसकी टेंशन मत लिया करो। आगे अपन पिंकी को अच्छा फील कराने की कोशिश करता और कहता है कि हर आदमी एक जैसा नहीं होता, तुम्हें किसी और के बारे में भी सोचना चाहिए क्योंकि हर इंसान एक तरह नहीं होता जो कि तुमसे प्यार करेगा। तो पिंकी कहती मुझे भी किसी को भी अपनी लाइफ में नहीं लाना है। तो अपन उसे हिंट देने की कोशिश करता है कि वो उसे उसकी लाइफ में ले आए, पर पिंकी उसकी बातों को समझ ही नहीं पा रही होती है क्योंकि वो उसे अपना भाई मानती है, उस नज़रिए से वो उसे देखती ही नहीं है। पर अपन पिंकी को उसी नज़र से देखता है, प्यार वाली नज़र से, क्योंकि वो उससे प्यार करता है, उसे बुरा लगता है पिंकी के साथ कितना गलत हुआ।
वहीं दूसरी तरफ रिया अपना प्लान खेलने लगती है और वो पिंकी के मॉम के घर जाती है, उन्हें सारी बातें बता देती है कि अंकल पिंकी से सिर्फ उसके पैसे के लिए शादी किए थे, वो उससे प्यार नहीं करते, वो मुझसे प्यार करते हैं। सारी बातें वो उसे बता देते हैं और लू के खिलाफ भड़का देते हैं। तो ये सब कुछ सुनकर पिंकी की मॉम शॉक्ड हो जाती और पिंकी की मॉम सीधा घर आती और लू को कहती है ये सारी बातें मुझे रिया ने बताई, तुम बताओ तुम मेरी बेटी के साथ क्या कर रहे थे, तुम उससे जब प्यार नहीं करते तो तुम उसे डिवोर्स दे दो ना, इतनी नौटंकी क्यों दिखा रहे हो। तो लू कहता है ये सारी बातें आपसे रिया ने कही ना, तो वो कहती है हाँ इसी ने कही। तो रिया कहती है ये बात तो सच है ना, आप उससे प्यार नहीं करते, और वो अंगूठी निकाल के फेंक देती है। तो ये सब कुछ देखकर लू को काफ़ी गुस्सा उठता है रिया को कहता है तुम ये क्या कर रही हो। तो रिया कहती है आप उसे डिवोर्स दे दीजिए, इससे आपका उसका पीछा छूट जाएगा, उसके बाद आप मुझसे शादी कर लीजिए। तो लोग कहता है पिंकी के मॉम से मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे एक चांस दीजिए, मैं पिंकी को खुश रखूँगा। तो पिंकी के मॉम कहती है ये सब कुछ देखने के बाद क्या यहाँ पिंकी खुश रहेगी, तुम इससे प्यार करते हो क्या नहीं करते हो ये तुम खुद सोचो ना, तुमने पिंकी के साथ क्या किया, क्या तुम ये सारी चीज़ें लौटा सकते हो, तुमने जो उसके साथ कितना बुरा किया। ये सब कुछ सोच कर लू काफ़ी परेशान हो जाता है और वो दुखी हो जाता है क्योंकि उसने अपने पैर पर खुद ही कुल्हाड़ी मारी थी। आगे पिंकी और लू दोनों का डिवोर्स हो जाता है। लू डिवोर्स लेना नहीं चाहता है पर उसे डिवोर्स मजबूरी में देना पड़ता है क्योंकि उसने पिंकी के साथ बहुत ही गलत किया होता है। पिंकी को काफ़ी बुरा लगता है क्योंकि वो लू से काफ़ी प्यार करती थी पर उसने उसे धोखा दे दिया, बेचारी रोने भी लगती है। अगर रिया अंकल को कहती आप जाइए मैं कुछ देर में आती हूँ, और रिया अंगूठी लेके सीधा पिंकी और रात्रि के पास जाती है, उसे टॉन्ट मारने की कोशिश करती है और कहती है अंकल ने कहा कि ये रिंग तुम्हें वापस कर दो, और रिंग उसके सामने गिरा देती है, जानबूझकर पिंकी को और गुस्सा दिलाने की कोशिश करती है। तो पर पिंकी उल्टा उसे ही चार जवाब दे देती है, जिस वजह से रिया को भी
गुस्सा और ज़्यादा, पर रात्रि नहीं छोड़ती, उसे कस के दो तीन थप्पड़ मार देती और कहती है कितनी कमीनी हो तुम, घर में ही रह के नागिन की तरह इसके पति को डस ली और यहाँ पे बकवास करने के लिए आई हो, चुपचाप यहाँ से चली जाओ, तुमसे कोई लेना देना नहीं। और पिंकी भी कहती मेरी छोड़ी हुई चीज तुम्हें ही मुबारक हो, मुझे नहीं चाहिए लू, समझे तुम, तुम खुद ही रखो और खुश रहो। तो रिया कहती मेरी शादी जल्दी होगी, मैं तुम्हें कार्ड जरूर भेजूंगी। कि तभी वहाँ पे अपॉन की एंट्री होती है, वो भी शानदार एंट्री होती है हीरो की तरह। और वो गाड़ी की चाबी पिंकी को देता है और कहता है ये खुद की तुम्हारी गाड़ी है। और पिंकी उन लोग को बताती भी है कि वो काफ़ी अमीर है, लोग के लिए रहने या ना रहने से उससे क्या मतलब है। और वहाँ पे पिंकी इतरा के चली जाती है जानबूझकर उन लोग को चिढ़ा के। तो ये सब कुछ देखकर रिया को भी बुरा लगता है और लू को भी। लू को तो काफ़ी गुस्सा उठ रहा होता है रिया पर, पर वहाँ पे वो उससे अच्छे से ही बात करता है। आगे पिंकी जाने से पहले ये भी कह देती है कि मैं अपनी लाइफ में काफ़ी खुश हूँ, डिवोर्स लेके तो मैं और खुश हूँ कि मैं इसी झंड लाइफ से अब आज़ाद हो गई, अब मुझे जो करना होगा मैं खुद ही करूँगी। और ये सारी बातें कहकर वो वहाँ से चली जाती है।
वेल आगे लू रिया के मॉम के पास जाता और उनसे माफ़ी मांगता और कहता है मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने बहुत ही गलत किया आपकी बेटी के साथ। तो रिया की माँ कहती है क्या तुम रिया से शादी नहीं करोगे?
तो लू कहता है मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं आपकी बेटी से भी शादी नहीं कर सकता। ये बात सुनकर रिया की मॉम खूब रोने लगती है और अपना सर पीटने लगती है और कहती है ये आपने क्या कर दिया, मेरी बेटी की जिंदगी बर्बाद कर दी।
क्योंकि लू उस कंडीशन में नहीं रहता है कि वो रिया से शादी कर पाए, क्योंकि उसका तभी डिवोर्स होता है और वो काफी पछता रहा होता है कि उसने ये क्या कर दिया। और रिया की मॉम खूब रोने लगती है तो लू उन्हें संभालने की कोशिश करता है।
आगे लू अपने रूम में बैठा हुआ रहता है, तब इधर से रिया आती है और कहती है अब से मेरा ड्रेस तो इसी रूम में रहेगा, मेरे सारे कपड़े यहीं पे रहेंगे क्योंकि मैं अब आपकी वाइफ हूँ। लू कहता है तुम मुझे परेशान करना बंद कर दो, तुम यहाँ से चली जाओ, मैं तुम्हें इस रूम में रहने के लिए नहीं दूंगा, ये रूम पिंकी का था। तो रिया कहती है अब वो तो यहाँ से चली गई है ना, अब ये रूम मेरा है और मैं तुम्हारी पत्नी और मैं तुम्हारे साथ रहूंगी। तो लू कहता है मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता हूँ। तो रिया कहती है तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो जो तुम मुझसे शादी नहीं करोगे। तो लू कहता है मैं अभी इस कंडीशन में नहीं, अभी मेरा तलाक हुआ है और मुझे संभलने में टाइम लगेगा, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता और मैं तुमसे तो शादी कर ही नहीं सकता क्योंकि तुम एक नौकरानी की बेटी हो। अगर मैंने तुमसे अभी शादी की तो हमारी काफी बदनामी होगी, वैसे भी तुम्हारे कारण बहुत सारा कांड हो चुका है, इसीलिए मुझे इस रहते को संभालने दो। और ये बात करके लू वहां से चला जाता है। तो रिया काफी बौखला जाती और पागलों वाली हरकतें करने लगती है, वो लू को भी घड़ी मार देती है। तो लू कहता है तुम मेरे साथ ऐसा करोगी? तो रिया कहती है हाँ मैं करूंगी, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, तुम मेरे साथ सिर्फ सो सकते हो और मुझसे शादी नहीं कर सकते हो, अभी तुम चाहते क्या हो? तो लू उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता और वहां से वो चला जाता है। तो रिया की मॉम कहती है मैंने कहा था ना लू तुम्हें कभी नहीं अपनाएगा, मेरी बात को मानो, शांत हो जाओ। पर रिया चिल्ला रही होती, पागल वाली हरकतें कर रही होती, इधर से उधर भटक रही होती कि तभी उसके मोबाइल पे कॉल आता है। तो रिया की मॉम कहती है मैंने तुम्हारे लिए जॉब इंटरव्यू के लिए भेजा था, शायद उसी का कॉल होगा। वो कॉल उठाती है पर वो कॉल विनय का रहता है। तो रिया अपने आप को शांत करती और विनय से अच्छे से बात करती। विनय कहता है क्या तुम मुझसे मिलने के लिए आ सकती हो?
तो रिया कहती है ठीक है मैं तुमसे मिलने के लिए आती हूँ। आगे रिया फिर से पिंकी के रूम में जाती है और उसके सारे कपड़ों में से एक अच्छा सा ड्रेस चुनती है। तो रिया की मॉम कहती है तुम उसके ड्रेस को क्यों ले रही हो? तो रिया कहती है उन्होंने सारा सामान यहाँ पे छोड़ के गई, अब तो वो लेने के लिए भी नहीं आएगी, अब ये सब कुछ मेरा हो, अब मैं इसका फायदा उठाऊंगी। और वो एक अच्छी सी ड्रेस पहन के विनय से मिलने के लिए चली जाती है। और यह जानती है अगर वो ज़्यादा सुंदर लगेगी तो विनय उस पर लट्टू हो जाएगा, इसीलिए वो बन ठन के विनय के पास जाती है और उससे मिलती है। तो विनय उसे देखकर काफ़ी खुश हो जाता है और कहता है तुम बहुत ही सुंदर लग रही हो।
आगे पिंकी अपने नए घर में शिफ्ट हो जाती है, पर उसके फ्रिज में कुछ भी खाने को नहीं रहता है तो वो नीचे जाती है कुछ लेने के लिए। तभी उसके सामने अपोन आ जाता है। तो पिंकी कहती है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? तो अपोन कहता है तुमने तो खाना खाया नहीं और तुमने कोई सामान नहीं खरीदा, मुझे पता है, इसलिए मैं लेके आया हूँ। और अपन उसके रूम में जाता है तो वहाँ पिंकी काफ़ी खुश हो जाती है इतने सारे सामान को देखकर। अपोन कहता है मैंने तुम्हारे लिए हर चीज़ लाई जो तुम्हें जरूरत का काम पड़ेगा, समझी तुम, और मैं तुम्हारे लिए खाना बना के भी लाया हूँ और मैं तुम्हारे लिए खाना भी बना सकता हूँ, बस तुम आराम से खाना और अपने बर्तन को यहीं पर छोड़ देना, मैं वो भी आके साफ कर दूंगा। पिंकी कहती क्या बात है, तुम्हें कोई और काम नहीं है जो तुम ये सारा काम करोगे? तो अपन एक फूल लेता और उसके पास जाता और कहता है कि मैं किसी से प्यार करता हूँ पर मैं उसे बता नहीं पाता हूँ, तुम बताओ मैं क्या करूँ। पिंकी कहती तुम उसे कहना चाहिए आखिरकार लड़की कौन है मुझे बताओ। कि तब इसके मोबाइल में फोन आने लगता है पर वो फोन नहीं उठाता है क्योंकि वो कॉल उसके डैड कर रहे होते हैं, क्योंकि डैड उसके घर पे जाके रात्रि के साथ बदतमीजी कर रहे थे और कहते तुम्हारा भाई कहाँ है, बिना मुझसे पूछे वो कोई और जॉब कर रहा और मेरे खिलाफ सबूत इकट्ठा करेगा, मैं ऐसा होने के लिए नहीं दूंगा। पर अपन उसका कॉल नहीं उठाता है। तो पिंकी कहती है तुम्हारी गर्लफ्रेंड का कॉल है मुझे बताओ बताओ, और वो मोबाइल लेने की कोशिश करती है कि तभी इसके दरवाजे पे कोई आता है। जैसे पिंकी दरवाजा खोलती है उसके सामने लू रहती है, तभी अपन भी वहाँ पे आ जाता है। तो लू कहता है क्या बात है, ये यहाँ पे क्या कर रहा है मुझे बताओ। तो पिंकी कहती है मेरा घर है, यहाँ पे कोई भी आए तुम्हें इससे क्या। तो लू कहता है मुझे माफ कर दो पिंकी, प्लीज मुझे एक चांस दे दो, प्लीज मेरे पास वापस आ जाओ। तो पिंकी कहती है बकवास बातें करना बंद करो और यहाँ से चलते बनो, जाओ अपनी बीबी के पास रहना, तुम यहाँ पे क्या करने के लिए आए हो। तो लोग कहता है तुमने मुझे डिवोर्स इसीलिए दिया ना ताकि तुम इसके साथ रह सको, तुम्हें पता है अपन तुमसे प्यार करता है। ये बात सुनकर पिंकी शॉक्ड हो जाती है और लोग पिंकी से कहता है तुम मेरे साथ घर चलो, मुझे वो घर काटने को दौड़ता है, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। उसे वो साथ में लेके जाने लगता है तो अपन उसे रोकता है और दोनों में कसकर युद्ध हो जाती है, दोनों एक दूसरे को मारने लगते हैं। तो अपन लू को कस के घुसा मार देता है कि तभी वहाँ पे ससिया आ जाती है और लू को कहती है तुम्हें यहाँ से चलना चाहिए, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। और पिंकी भी कहती तुम इसे लेके जाओ यहाँ पे, ये पगला गया है। आगे लू कहता तुम मेरे साथ इसलिए जाना नहीं चाहती हो ना क्योंकि तुमसे ये प्यार करता और तुम भी इससे प्यार करती हो, ये तो एक बहाना था डिवोर्स लिया, तुम्हें तो इसके साथ रहना था है ना। और लू उस पर गंदा गंदा इल्जाम लगाने लगता है। तो ये सब कुछ सुनकर पिंकी को काफी गुस्सा उठता है और वो गार्ड को बुलाती है और कहती है इस आदमी को आप ध्यान से देख लीजिए, इसे इस कंपस के अंदर आने के लिए मत दीजिएगा। तो शशि लू को लेके वहां से चली जाती है। आगे पिंकी काफी गुस्से में रहती है और वो दरवाजा बंद करने लगती है, पर अपन अंदर जाता और कहता है कि मुझे माफ़ कर दो, हाँ मैं तुम्हारे शादी में आया था पर मैं नहीं देख सकता था कि तुम किसी और की हो रही हो, पर मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, ये बात सच है। और वो अपने प्यार का कन्फेशन कर देता है और पिंकी को कहता है तुम जैसा चाहती हो मैं वैसा ही करूँगा, मैं तुमसे लेकिन प्यार करना नहीं छोड़ सकता, मैं तुमसे सच में बहुत प्यार करता हूँ, I love you Pinky. उसे वो गले लगा लेता है और कहता है कि तुम मुझे इस गले लगाने को ये मत समझना कि कोई छोटा भाई तुम्हें गले लगा रहा है, तुम मेरी फीलिंग को समझो, मैं सच में तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। और ये बात कह के अपन वहाँ से चला जाता है और पिंकी खूब रोने लगती है क्योंकि उसे ये सब कुछ जान के बहुत ही बुरा लगता है। आगे रिया को भी पता चल जाता है कि लू पिंकी से मिलने के लिए गया था और ये सब कुछ देखकर उसे काफी गुस्सा उठता है और वो देखती है कि आखिरकार लू जा कहाँ रहा है। आगे प्रिया वहाँ पे जाती और वो सारी बातें सुन लेती है विनय और पाती की, वो दोनों बात कर रहे होते हैं मॉडल के बारे में। तो पाती कहता है विनय से तुम्हें काम करना चाहिए, तुम कमाल का फोटोशूट करते हो, इसलिए तुम्हारी मॉम चाहती है कि तुम भी फोटोशूट फिर से ज्वाइन कर लो। विनय कहता मैंने भी इसके बारे में नहीं सोचा है। तभी वहाँ पे रिया आती है और कहती है, मुझे तो ये लगता है कि मैं मॉडल बन सकती। तो रिया ये सब कुछ जानबूझ के करती ताकि विनय के दिमाग में ये बात खटकेगी रिया भी मॉडल बन सकती है और उसे वो मॉडल बना सकता है। आगे विनय रिया को घर छोड़ने के लिए आता है तो रिया उसे मैनिपुलेट करती है और कहती है, मैं एक नौकरानी की बेटी हूँ, इसलिए मुझे कोई पूछता भी नहीं है और मेरी स्थिति काफ़ी गड़बड़ रहती है, इसलिए मुझे सभी हे दृष्टि से देखते हैं और वो रोने लगती है। तो सब कुछ देख विनय को बहुत बुरा लगता है। विनय कहता है, तुम ऐसी बात क्यों कहती हो, तुम तो काफ़ी सुंदर हो और तुमसे कौन घृणा कर सकता है, तुम मॉडल भी बन सकती हो। और अपनी टीम को कॉल करके कहता है कि मैं फोटोशूट करूंगा और मेरी मॉडल मैंने चुन ली है। और ये सब कुछ वो रिया को देख के कर रहा होता है और रिया का प्लान काम भी कर जाता है। अगर रिया घर जा रही होती है तो विनय को Kiss कर लेती है। रिया अपना जाल बिछा देती है और विनय उस जाल में फंस भी जाता है। आगे विनय को कहती है अच्छे से जाना, विनय कहता है ठीक है और वहाँ से वो चला जाता है। आगे रिया देखती है शशि की गाड़ी, उसे देखकर तो खून खोलने लगता है। सीधा वो घर के अंदर जाती है और वो इधर उधर देखने लगती है और वो काफी गुस्से में रहती है। वो सीधा लू के रूम में जाती है और वहाँ जाके देखती है कि शशि लू को Kiss करने वाली है तो शशि को पकड़ती है, उसे मारने लगती है और कहती है कमीनी कहेगी चुड़ैल कहेगी तुम मेरे हस्बैंड को मुझसे छीनना चाहोगी, मैं ऐसा होने के लिए नहीं दूंगी, तुम इस सुंदर चेहरे से मेरे हस्बैंड को छीन रही थी ना, अभी मैं इसे ही बर्बाद कर दूंगी। और वो शीशा लेके उसे गाल पे मारने ही वाली होती है तो शशि चिल्लाने लगती है, लू मुझे बचाओ बचाओ। तो लू की तभी नींद खुल जाती है और वो रिया को कस के एक थप्पड़ मारता और कहता है तुम ये क्या कर रही थी। और शशि कहता तुम ठीक हो ना। तो रिया कहती आप मुझे इसके लिए थप्पड़ मारिएगा। लू कहता तुम इतनी बदतमीज होगी, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, तुम यहाँ से चली जाओ। और लू शशि को लेके चला जाता, उसे गाड़ी तक छोड़ देता और कहता आराम से जाना, तुम ठीक हो ना। शशि कहती है हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। शशि ये सब कुछ जानबूझ के करती है रिया से बदला लेने के लिए और वो लू से प्यार करती है, इसलिए ये सब कुछ वो कर रही थी। आगे रिया चिल्लाते हुए आती और लू से कहती है कि आप मेरे साथ ऐसा क्यों करते हैं, किसी और को अपने करीब आने के लिए क्यों देते हैं, मुझसे आप शादी क्यों नहीं कर लेते हैं, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, आप भी मुझसे प्यार करते हैं ना। पर इसका जवाब लू नहीं देता और कहता है मैं अभी तुम्हारे किसी सवालों का जवाब देने के लायक नहीं हूँ और तुम मुझसे भी दूर हो, मैं तुमसे बात करना नहीं चाहता हूँ, समझी तुम। तो रिया कहती है आप मेरे साथ ऐसा करते ही क्यों है, मैं आपसे प्यार करती हूँ, प्लीज आप मुझसे शादी कर लीजिए। लू कहता है मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा, अभी मेरा डिवोर्स हुआ है और मैं पिंकी से ही प्यार करता हूँ, मुझे नहीं पता मेरे साथ क्या हो रहा और मैं अपने आप को संभाल भी नहीं पा रहा हूँ, पर मैं तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहता हूँ। और ये बात कहकर वो वहाँ से चला जाता है। तो रिया को काफी बुरा लगता है, उसका दिल टूट जाता है, उसका जो सपना था वो सपना चकनाचूर हो जाता है और लू उससे साफ साफ ना कर देता है वो उससे शादी नहीं करेगा। ये सारी बातें जानकर उसके तो होश ही उड़ जाते और वो खूब फुट फुट के रोने लगती है। आगे अपन घर जाता है, अपने डैड को देखकर उसे काफी गुस्सा उठता है। तो जरीन कहता है तुम कहाँ थे और तुम मेरा कॉल क्यों नहीं उठा रहे थे, तुमने जानबूझ के उस जॉब को धराना ताकि तुम मेरे खिलाफ सबूत इकट्ठा कर सको, अगर तुम मेरे खिलाफ गए तो फिर देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। अपॉन कहता है अच्छा आप क्या कीजिएगा ये बताइए, अपना काम ईमानदारी से कीजिए तो इससे आपको खतरा नहीं होगा और मैं अपना काम ईमानदारी से करूंगा, मुझे जो ठीक लगा मैं वही करूंगा, समझिए आप। तो जरीन को और गुस्सा आ जाता और वो उसकी बहन को कस के थप्पड़ मार देता और कहता अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हारी बहन के साथ मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो अपॉन कहता वो आपकी बेटी, आप उसके साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। जरीन कहता मैं कुछ भी कर सकता हूँ, अपनी इज्जत बचाने के लिए और मिनिस्ट्री को बचाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो अपॉन कहता आप जल्लाद बाप है, बाप कहलाने लायक नहीं है,
जरीन हंसने लगता है और कहता है तुम्हें जो सोचना है सोचो, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी, अगर मेरी किसी भी काम में टांग अड़ाने की कोशिश की, इसके बाद तुम देख लें तुम्हारे साथ क्या होता है। तो अपन अपने डैड से लड़ाई करने लगता है, पर रात्रि उसे रोक लेती है क्योंकि वो रोने लगती है। उसके डैड काफी गुस्से में रहते हैं और कहते हैं तुम दोनों को मैं सबक सिखाने के लिए यहाँ पे आया था, इसीलिए मेरे काम में टांग अड़ाने की कोशिश मत करना, समझे तुम। तो अपन को रात्रि की वजह से चुप रहना पड़ता है, इसीलिए वो चुप हो जाता है और कहता है ठीक है, जब तक आप सही रास्ते में आपके काम के आड़े नहीं आऊंगा, अगर आपने अलग रास्ता चुना उसके बाद मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ, उसके बाद आप खुद सोच लीजिएगा। तो जरीन कहता है तुम्हारी जो कमजोरी है उसके साथ मैं कुछ भी कर सकता हूँ, इसीलिए तुम बच के ही रहना, अगर तुम्हारी कमजोरी के बारे में मुझे पता चल गया उसके बाद तुम कहीं के भी नहीं रहोगे। तो अपन कहता अच्छा देखते हैं, और वहां से जरीन धमकी देके चला जाता है। आगे रात्रि अपन से कहती मुझे माफ कर दो, मेरी वजह से सब कुछ हो रहा है, अगर मैं स्ट्रांग बन जाती तो तुम्हें भी झुकना नहीं पड़ता और तुम डैड का डट के सामना करते। तो अपन कहते हैं मेरे लाइफ में दो ही औरत है जिसकी मैं पूरी केयर करता और उसकी रखवाली मैं खुद ही करूंगा, तुम उसकी टेंशन मत लो। तो रात्रि कहती है तुम्हें क्या हुआ है, तुम जो बहकी बहकी बातें कर रहे हो मुझे साफ साफ बताओ। तो अपन बताता है कि मैंने जाके पिंकी को कह दिया दिल की बात अपनी, मैं उसे पसंद करता हूँ और मैं उससे प्यार करता हूँ, अब वो मुझसे बात भी नहीं कर रही है, ना ही मैंने मैसेज का रिप्लाई करेगी, इसलिए तुम उसका ध्यान रखना क्योंकि मैं उसके पास पास नहीं जा सकता, उसने मुझे मना किया है, इसलिए मैं कुछ कर भी नहीं सकता क्योंकि मेरा एक तरफा ही प्यार है, वो मुझसे प्यार नहीं करती है। तो रात्रि को ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो कोई रिएक्ट नहीं करती है और अपन अपनी दिल की सारी बातें रात्रि को बता देता है। आगे रात्रि पिंकी को कॉल करती है और हालचाल पूछती है और कहती है कि चलो मेरे साथ कहीं घूमने के लिए, मुझे कहीं बाहर रेस्टोरेंट में जाना, तुम मेरे साथ जाओगी ना? पिंकी कहती मेरे पास टाइम तो नहीं है पर मैं तुम्हारे लिए निकालूंगी, तुम अकेली रहोगी ना?
तो रात्रि कहती है अपन ने मुझे सारी बातें बता दी, इसलिए मुझे पता है मैं अपन को लेके नहीं आऊंगी, बस मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। पिंकी कहती है ठीक है। जब रात्रि पिंकी से बात कर रही होती है तो अपन उसके आगे पीछे मंडरा रहा होता है। तो रात्रि उसके पास जाती है और कहती है तुम्हारा ध्यान बुक पे नहीं था, सिर्फ बात पे था, है ना? तो अपन कहता है मैं तो बुक पढ़ रहा हूँ ना दी। आगे रिया और सुंदर बनने के लिए स्पा जाती है और वो खूब ट्रीटमेंट करवाती है ताकि वो काफी सुंदर लगे और विनय भी उसके साथ रहता है। आगे विनय और वो दोनों साथ में डिनर कर रहे होते हैं तभी रिया देख लेती है किसी रेस्टोरेंट में रात्रि और पिंकी भी आए हैं, तो वो अपने आप को छुपाने की कोशिश करती है। तभी विनय वहां से चला जाता है क्योंकि उसे कॉल आता है वो बात करने के लिए। तो रिया वहाँ पे बैठी भी रहती है और वो उन दोनों की बातें सुन रही होती है और रात्रि पिंकी को सारी बातें बता देती है और कहती है कि मेरे डैड बहुत ही दुष्ट है, वो अपन के साथ कुछ भी कर सकते हैं, उसे मार भी सकते हैं, मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ कि इन दोनों के बीच में फिर से लड़ाई हो, क्या तुम भी उससे प्यार करती हो? पता है जब मैंने ये जाना कि अपन तुमसे प्यार करता है मुझे बहुत ही खुशी हुई, लेकिन मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आता, मैं बहुत ही डर गई हूँ।
और वो काफी घबराई भी रहती। पिंकी कहती तुम टेंशन मत लो, मैं अपन से प्यार नहीं करती और मैं कभी भी उसके करीब नहीं जाऊंगी। तो रात्रि कहती प्लीज मुझसे प्रॉमिस करो तुम उसके साथ नहीं रहोगी, उससे दूर रहोगी ना? पिंकी कहती हाँ बिल्कुल, मैं उसके पास नहीं जाऊंगी। रात्रि कहती तुम्हें पता है अपन की कमजोरी तुम हो, अगर तुम्हारे साथ कुछ हो गया तो फिर मैं क्या करूंगी, इसीलिए तुम ही कुछ कर सकती हो। पिंकी कहती
मुझे अपन को लेकर कोई फीलिंग नहीं है, मैं उससे प्यार नहीं करती हूँ। और ये सारी बातें पिंकी सोच के काफी दुखी भी हो रही होती है, पर वो सारी बातें कहकर वहाँ से चली जाती है। और ये सब कुछ रिया सुन लेती है, उसे तो बड़ी खुशी हो रही होती है कि उसे भी पता चल गया कि अपन पिंकी से प्यार करता है। आगे पिंकी जा रही होती है तो फिर से रिया उसका रास्ता काट देती है, उसके पास आती है और कहती है क्या बात है, तुमने तो
लू को डिवोर्स इसीलिए नहीं दिया कि तुम उससे प्यार नहीं करती, तुम तो अपन से प्यार करती है ना, क्या बात है, तुम्हारे लाइफ में कोई ना कोई तो आ ही जाता है। तो पिंकी कहती तुम मेरी छोड़ो ना, तुम्हारी शादी हुई क्या नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि लू तुमसे प्यार करता, अगर तुमसे प्यार करता तो कल रात वो मेरे पास नहीं आता और वो शशि के साथ नहीं रहता। ये सब कुछ सुनकर रिया को काफ़ी गुस्सा उठता है और रिया कहती तुम देख लेना मैं शादी करके रहूंगी और लू मुझसे प्यार करता है। पिंकी कहती ये बात क्या तुम अपने आप को सहलाने के लिए करती हो, संतावना देने के लिए करती हो, जाके सोचो ना लू तुमसे प्यार करता है क्या नहीं और वो तुमसे शादी करेगा क्या नहीं, तुम मेरे बारे में सोचना छोड़ दो, मुझे तुमसे कोई लेना देना नहीं। और ये बात करके पिंकी वहाँ से चली जाती है। रिया को काफ़ी गुस्सा आता है। आगे रिया अपनी मॉडलिंग स्टार्ट कर देती है और वो काफ़ी फेमस हो जाती है, उसके ढेर सारे फोटो खींचे जाते हैं। रिया का काफ़ी नाम रुतबा बहुत ज़्यादा ही हो जाता है और उसकी डिमांड भी बढ़ जाती है। और ये सब कुछ रात्रि को पता चलता, उसे काफ़ी गुस्सा उठता है कि ये चीप लड़की इतनी मॉडल बन जाएगी, इसे तो मैं कभी भी अपने कंपनी में आने के लिए भी ना दूँ, ना ही घुसने के लिए दूँ। और ये सारी बातें वो पिंकी को बता रही होती है। तो पिंकी कहती है उसने मेहनत की होगी इसीलिए उसका इतना नाम रुतबा है ना। तो रात्रि कहती है ये सब कुछ विनय की वजह से हो रहा है, विनय ने उसे सपोर्ट किया इसलिए वो इतनी बड़ी मॉडल बन गई, नहीं तो वो कुछ भी बनने लायक नहीं है। आगे पिंकी को अपन की यादें आने लगती जब अपन ने कहा था कि मैं एक दिन जरूर बुक लिखूंगा और तुम उसे अच्छे से पढ़ोगी भी है ना। और उसे वो प्यार वाली बातें करने भी लगता है और कहता है मैं बस एक लड़की से प्यार करता हूँ, उसके अलावा मैं किसी को भी अपने लाइफ में आने के लिए नहीं दूंगा। तो पिंकी इस बात को मजाक में ले लेती है क्योंकि उस टाइम भी पिंकी को अपन हिंट्स देने की कोशिश करता है कि वो उससे प्यार करता है, पर अब पिंकी उसके बात को समझ ही नहीं पाती है और अपन इस बात को हंसी में टाल देता है। और ये सारी बातें पिंकी सोचने लगती है। तो रात्रि कहती है कहाँ खो गई ये तो बताओ। पिंकी कहती है मैं कहीं नहीं खोई हूँ, बस मैं तुमसे ही बात कर रही हूँ, तुम टेंशन मत लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आगे पिंकी जब घर जाती उसे रोजाना खाना मिल जाता था और ये सब कुछ देखकर वो खुश तो हो जाती है और बाहर जाके वो अपन को ढूंढने लगती है, पर अपन नहीं रहता और अपन उसे चुपचाप देखता है। उसे देखकर वो सिर्फ खुश हो रहा होता है और देर से वो घर जाता। रात्रि रात्रि को अपन की ऐसी हालत देखकर अच्छा नहीं लगता है क्योंकि रात्रि ने पिंकी से प्रॉमिस लिया था कि वो कभी भी आगे ना बढ़े। ये सब कुछ सोचकर वो परेशान हो जाती है, पर अपन अपने काम में बिजी रहता और काम खत्म करके सीधा घर आता, वो भी लेट से, और जाके सो जाता। ये सब कुछ रात्रि को अच्छा नहीं लग रहा होता है। अगर रिया को बड़े से प्रोजेक्ट में विनय काम करने के लिए रखने वाला होता है, पर इस बात विनय के अंकल मना करते और कहते हैं तुम्हें नहीं पता वो लड़की अच्छी नहीं है, उसके बारे में न्यूज फैली थी। और वो उस लड़की के पास भी जाते हैं उसकी न्यूज को खोजने के लिए, पर वो न्यूज यूट्यूब से गायब हो जाती है क्योंकि पहले ही रिया ने अंकल से कह के वो सारी न्यूज को गायब करवा देती है क्योंकि वो एक मॉडल रहती है ना, उसके बारे में कोई भी गलत अफवाह नहीं रहनी चाहिए और लो ये सब कुछ कर देता है और विनय कुछ भी नहीं जान पाता रिया के बारे में। आगे पिंकी फिर से घर आती है तो उसे फिर से होटल मैनेजर फिर से कहते हैं मैम ये आपके लिए है, मैं तो मना कर रहा था पर वो आपको दे के चले गए। तो वो सारा सामान लेती और बाहर जाती फिर से अपोन को ढूंढने के लिए, पर वहाँ पे अपोन नहीं लू रहता है और लू कहता है मुझे इसे माफ़ कर दो प्लीज़, मेरे साथ चलो, मेरे साथ रहो प्लीज़, मुझे एक चांस दो ना। तो मैं की कहती है ऐसा कभी भी नहीं होगा। और वो कहती है क्या तुम ही रोज़ मेरे लिए ये सब कुछ भेजते थे? तो लू कहता हाँ मैं ही तुम्हें भेजता था। क्या तुम मुझे माफ़ करोगी, मेरे साथ जाओगी, मुझे एक चांस दोगी? तो पिंकी सारी बातें सुन लेती और वहाँ से वो चुपचाप चली जाती और ये सब कुछ अपोन देख रहा होता है। उसे हँसी आ रही होती है लू की इन सारी बातों को सुनकर, क्योंकि लू को पता चल जाता है कि रोज अपोन उसके लिए डिनर भेजता था और ये सब कुछ वो झूठ के पिंकी से, ताकि पिंकी उससे प्यार करने लगे, उसे माफ़ कर दे, पर ऐसा होता नहीं। आगे रिया भी देख लेती है कि लू फिर से पिंकी के पास आया उसे मनाने के लिए। ये सब कुछ देखकर उसका खून खोलने लगता है और वो सोचती है ये सुधरने वाला नहीं है।
वेल आगे लू घर आता है तो रिया की तस्वीर देखकर गुस्साने लगता है और कहता है ये किसने किया? तो उसकी माँ बताती है विनय ने ये गिफ्ट किया है रिया को। ये सब कुछ देखकर वो सॉफ्ट हो जाता है और कहता है
इस तस्वीर को यहाँ से हटाइए, वैसे रिया है कहाँ, मुझे वो तो दिख भी नहीं रही। तो उसकी माँ कहती आपको जरा से भी उसकी फिक्र भी है, मुझे तो नहीं लगता, आपकी वजह से रिया ये सब कुछ करती और वो रात को भी घर को नहीं आती है।
आगे रिया की माँ कहती है अगर आपको इस तस्वीर से प्रॉब्लम है तो इसे मैं अपने रूम में रख लूंगी, क्योंकि रिया इसे अपना घर समझती थी इसलिए उसने यहाँ तस्वीर लगा दी। वैसे भी आपको उससे क्या मतलब, वो तो आपको एनी टाइम प्रॉब्लम ही देती है ना, और अब प्रॉब्लम की जरिए आप उसे बताते हैं तो वो कहता है
मुझे रिया की फिक्र है इसलिए मैं रिया के बारे में आपसे पूछ रहा हूँ, वो इतनी रात को कहाँ रहती है और जिसके साथ घूम रही है वो अगर अच्छा इंसान नहीं हुआ तो मैं बस उसकी सेफ्टी चाहता और कुछ भी नहीं।
और रिया ये सारी बातें सुन रही होती है, उसे अच्छा लगता है कि लू को उसको लेकर फिक्र है, उसके बारे में वो पूछ रहा है। पर रिया की माँ गुस्सा जाती है और उसे उखड़े उखड़े जवाब देने लगती है और कहती है मुझे पता है मेरी बेटी क्या कर रही है और वो इंसान अच्छा जो उसकी हेल्प कर रहा है, समझिए आप। तो लू ये सब कुछ सुनकर शॉक्ड हो जाता है और वो रिया का वेट करने लगता है।
आगे रिया की मॉम ये भी कहती मेरी बेटी की जो भी हालत है वो सब कुछ आपकी वजह से, अगर आपने स्वीकार कर लिया होता तो मेरी बेटी ऐसी नहीं बनती। और ये बात कहकर वो वहाँ से चली जाती है। आगे रिया घर भी आती है पर वो लू को नहीं बताती है। आगे अपन काम खत्म करके घर आता है तो वो कहता है रात्रि तुम मेरे रूम में क्या कर रही हो? रात्रि कहती है तुम्हारे घर का सामान इधर उधर बिखरा हुआ था उसे मैं बस समेट रही थी, मुझे तुमसे कुछ बातें करनी है। तो अपन कहता है अच्छा बहना क्या बात करोगी बताओ। तो रात्रि कहती है मुझे जानना है तुम्हारे और पिंकी के बारे में, तुम उससे कब से प्यार करने लगे थे ये बताओ, और तुम्हें प्यार कब हुआ था? तो अपन कहता है जब वो तुम्हारी दोस्त बनी थी तभी से मैं उससे प्यार करता था, उसे देखते मेरा दिल जोरों से धड़कने लगा और मुझे लगा कि मैं इससे प्यार करता हूँ और तभी से मैं इससे प्यार करने लगा, पर वो मुझे अपना भाई ही मानती है जो कि मैं नहीं चाहता हूँ। उसके आंखों में कभी मैंने अपने लिए प्यार नहीं देखा इसलिए मैं साइड हट गया। तो ये सारी बातें सुनकर रात्रि को बुरा लगता है अपने भाई की हालत को देखकर।
आगे पिंकी को पता चल जाता है कि लू ने झूठ कहा था, वो दवाई लेके नहीं आया था, ये सब कुछ अपोन कर रहा था, ये सब कुछ
अपोन मेरे लिए कर रहा है और वो उसे थैंक यू लिखना चाहती है पर वो नहीं लिख पाती है। अगले दिन लू उठता और कहता रिया आ गई क्या? तो उसकी माँ कहती है हाँ रिया आई थी और वो चली भी गई, क्योंकि वो सुबह को जाती है जल्दी और रात को लेट से आती है, पर आपको तो ये बात मालूम ही नहीं रही क्योंकि आपको उसकी तो फिक्र ही नहीं है।
इधर लू को पिंकी कॉल करती है और कहती है आज के बाद तुम मुझे यहाँ पे कुछ मत भेजना और परेशान करना मुझे बंद कर दो, समझे तुम? अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो फिर मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगी, फिर तुम सोच लेना। लू कहता अच्छा तुम्हारे लिए कोई और सामान भेजे तो बहुत अच्छा, अगर मैंने भेजा तो क्या गलत है, मैं तो चाहता हूँ तुम मेरे पास वापस आ जाओ। पिंकी कहती है अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी फिर देख लेना तुम्हारी और
जो रिया की वीडियो मैं उसे पब्लिक कर दूँगी, उसके बाद तुम कहीं के नहीं रहोगे और जा अपनी पत्नी के साथ रहो ना, मेरे पीछे क्यों पड़े हो। और ये बात है कि वो फोन कट कर देती है। आगे पिंकी रात्रि को भी कॉल करके डांट देती है और कहती है अपने भाई से कहो आज के बाद वो मुझे कुछ भी ना भेजे। तो ये बात सुनकर रात्रि शॉक्ड हो जाती है। आगे रात्रि एक प्लान बनाती है पिंकी और अपन को मिलाने का और वो कहती है मैं बहुत बीमार हूँ, प्लीज तुम आ जाना मेरे लिए दवाई लेके, और वो नाटक करने लगती है। तो पिंकी कहती है ठीक है मैं आ रही हूँ तुम्हारे लिए दवाई लेके, तब तक तुम ठीक से रहना।
आगे अपन घर आता है तो रात्रि कहती मुझे कहीं बाहर जाना शॉपिंग के लिए, प्लीज तुम अपनी गाड़ी की चाबी दे दो। तो अपन उसे गाड़ी की चाबी दे देता और रात्रि वहाँ से घर से गायब हो जाती और जाने से पहले वो फिर से पिंकी को कॉल करती और कहती तुम कहाँ पे हो पिंकी, जल्दी आओ ना, मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है। तो पिंकी कहती मैं रास्ते में मैं पहुँच रही हूँ। ये बात सुनकर रात्रि खुश हो जाती और वहाँ से वो रफू चक्कर हो जाती ताकि ये दोनों एक दूसरे से बातें कर सके। आगे पिंकी घर आती दवाई लेके तो वो सीधा अंदर जाती है तो अपन उसे देखकर डर जाता है और वो सीधा छुप जाता है कि तभी वो उसके सामने आता है। पिंकी उसे देखकर शॉक्ड हो जाती है और अपन पिंकी से कुछ कह ही नहीं पाता और पिंकी भी उससे कोई बात नहीं करती। दोनों एक दूसरे को टुक टुक देखने लगते और भूत बन के वहाँ पे खड़े रहते। आगे पिंकी को काफ़ी गुस्सा आ जाता और वहाँ से वो चली जाती है। जब वो बाहर जाती है तो अपनी गाड़ी की चाबी लेके आती ही नहीं है और वो परेशान हो जाती है। फिर से घर के अंदर जाना पड़ता है और वो अपना पर्स लेती है और गुस्सा करती है अपन पर कहती है मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, समझे तुम, आज के बाद तुमसे मिलना मत। ये बात सुनकर अपन और भी दुखी हो जाता है। आगे वो रात्रि को कॉल करता है और कहता है जब तुम कोई प्लान बनाओ तो मुझे बता के बनाना चाहिए ना, जब तुम्हें दवाई चाहिए था तो मैं ला देता, तुमने ये क्या कर दिया। पिंकी और नाराज होकर मुझसे चली गई।
तो रात्रि कहती है मैंने तो सोचा था तुम दोनों एक दूसरे से बात करो, तो अपन कहता है वो चुपचाप मुझे देखती रही और मैं उसे देखता रहा, मैंने कोई बात नहीं की तुम्हारी वजह से। तो सब कुछ सुनकर रात्रि को भी अच्छा नहीं लगता है। आगे लू शशि के साथ मीटिंग करता है और वो सिर्फ सिर्फ काम के बारे में बात करना चाहता है, पर शशि उसे रिया के बारे में उसे बताने लगा कि रिया काफी फेमस हो चुकी है और वो काफी बड़ी मॉडल भी बन चुकी है। तो लोग कहता है मुझे उसके बारे में कोई बात नहीं करनी, बस काम के बारे में बात करनी, और वो काम के सिलसिले में ही बात करने लगता है। तो शशि कहती है वो कमाल की एक्टर है, हमारे टीवी में वो काम भी कर सकते है अगर तुम चाहो तो।
आगे पिंकी रात्रि को बताती है कि मेरी कार लॉन्च होने वाली थी, उसे मैं ही लॉन्च करती, पर हमारे बॉस ने उसे चेंज कर दिया और इसकी जगह न्यू मॉडल को सिलेक्ट किया। पता वो मॉडल कौन है? वो मॉडल रिया है। तो रात्रि कहती है मॉडल के लायक तो वो कलंक है, वो तो कुछ बनने लायक भी नहीं थी, विनय की वजह से सब कुछ बन चुकी है। तो पिंकी कहती है तुम शांत हो जाओ, मैं इसे हैंडल कर लूंगी। अगर रिया काफी खुश होती है कि वो कार लॉन्च की मॉडल है और ये सारी बातें वो विनय से करती है और कहती है ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ, मैं बहुत खुश हूँ विनय, अगर तुम नहीं होते तो मैं कहीं की भी नहीं रहती, इसके बदले तुम जो भी चाहोगे मैं तुम्हें वो देने को तैयार हूँ। और उसके साथ वो फ्लर्ट करने लगती है। आगे पिंकी और रात्रि दोनों विनय से मिलने के लिए जाते पर वो अपॉइंटमेंट कैंसिल कर देते हैं क्योंकि वो रिया की सेवा करने में बिजी रहता है, उसकी पूरी केयर कर रहा होता है। तो रात्रि कहती है वो कुछ भी कर ले, तुम्हारी जगह कभी नहीं ले सकती है, तुम कमाल की हो और तुम ये काम बहुत ही अच्छे से कर लोगी, इसीलिए तुम उसकी टेंशन लो ही मत, वो तो एक नंबर की कुतिया है।
आगे लू शशि से मिलने के लिए जाता है और शशि को कहना चाहता है कि वो उससे ढेर सारे पैसे लेगा। शशि कहती है तुम साफ साफ कहो ना तुम्हें क्या चाहिए, मैं देने को तैयार हूँ। तो वो कहता है मुझे थोड़ी सी शर्म लग रही है पर मैं तुम्हें सारे पैसे लौटा दूंगा, क्या तुम मुझे इतने सारे पैसे दे सकती हो? शशि कहती हाँ बिल्कुल, और वो उसे इतने सारे पैसे दे देती है। आगे शशि अपनी कलीग से बात करती है और कहती है मैं तो ये सब कुछ जानबूझ के कर रही हूँ ताकि मैं रिया से बदला ले सकूँ, उसने मुझे घर से निकाला था ना, जब वो घर मेरा हो जाएगा तब उसे पता चलेगा कैसा लगता है।
आगे लू रात्रि के घर आता है, उसे सारे पैसे देता और कहता है, मेरे ज़मीन के कागज़ मुझे वापस कर दो, मैंने तुम्हारे पैसे वापस कर दिए हैं, अब तुम देख लेना, मैंने जो कुछ भी खोया है वो सब कुछ मैं वापस करके रहूँगा। ये सब कुछ सुनकर रात्रि को अजीब लगता है और वो कहती अच्छा ऐसा होगा भी। और लू अपने पेपर लेके वहाँ से चला जाता है और अपन भी ये सारी बातें सुन रहा होता है। पर रात्रि को चैन नहीं आती और वो सीधा अपन के पास जाती है और कहती है, तुमने समझा ना लू का कहने का क्या मतलब था, वो पिंकी को वापस लेके आएगा, पर मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ, इसलिए तुम पीछे मत हटो, मैं तुम्हें एक बात बताना चाहती हूँ। अपन कहता अच्छा कहो, तुम क्या कहना चाहती हो, साफ साफ कहो, आखिरकार तुमने किया क्या है। तो रात्रि से सारी बातें बता देती कि मैंने पिंकी से प्रॉमिस लिया था कि वो तुम्हारे करीब नहीं जाए, तुमसे प्यार ना करे, क्योंकि मैं डैड से डर गई थी। डैड ने कहा था ना कि वो तुम्हारे साथ कुछ भी कर देंगे अगर तुम्हारी कमजोरी जान गए कि पिंकी है तो फिर वो कुछ भी कर लेंगे, इसीलिए मैंने पिंकी से प्रॉमिस लिया था। तो अपन ये सारी बातें सुनकर शॉक्ड हो जाता और कहता तुमने ये क्या कर दिया, वैसे भी मेरी प्यारी बहना ये सुनो, अगर उसकी आंखों मेरे लिए मुझे प्यार दिखता तो, तो बात अलग थी, पर मुझे ये सब कुछ तो दिखता ही नहीं। तो रात्रि कहती मुझे माफ़ कर दो, मैं डर गई थी इसलिए मैंने सब कुछ किया। तो पवन कहता है तुम माफ़ी मत मांगो, अगर पिंकी मुझसे प्यार करेगी तो कोई भी कायनात मुझे उससे अलग नहीं कर सकती है, पर मुझे नहीं लगता वो मुझसे प्यार करती है, क्योंकि मैं जब भी देखता हूँ उसकी आंखों में बस ये दिखता है कि मैं तुम्हारा भाई हूँ। तो रात्रि कहती तुम कोशिश करो ना, वो तुमसे प्यार करने लगेगी, मेरी वजह से वो तुम्हारे नज़दीक नहीं जा रही थी, पर तुम तो जा सकते हो। तुम पिंकी को अपने प्यार का एहसास दिलाओ, मैं नहीं चाहती कि वो लू के पास दोबारा वापस जाए, मैं तुम्हारे और उसके रिश्ते से काफ़ी खुश हूँ। तब कहता है तुम टेंशन मत लो, मैं संभाल लूँगा, और वहाँ से ये बात कह के वो चला जाता है। आगे लू फिर से रिया के बारे में पूछता है कि रिया कहाँ पे है, मुझे उससे मिलना है। तो उसकी माँ कहती है मुझे नहीं पता वो कहाँ जाती क्या करती है, और वो रात को आएगी भी नहीं ये नहीं पता, पर आज रात वो नहीं आने वाली है, आज रात वो होटल में रहने वाली है। इधर रिया अपने आप को रिलैक्स कर रही होती ताकि उसकी सुंदरता निखर के आए। तभी लू वहाँ पे आता है, मैनेजर से बात करता है और कहता है मुझे रिया से मिलना है, पर वो उसे मिलने के लिए नहीं देते क्योंकि रिया ने मना किया होता है किसी से मुझे नहीं मिलना है, कोई भी आए। तो लू उसे कॉल करता है, उससे बात करना चाहता है। तो रिया उससे बात करती है और लू कहता है मुझे तुमसे मिलना है, तुम मुझे अंदर आने के लिए क्यों नहीं दे रही हो। तो रिया कहती है कैसा लग रहा है, ऐसा ही मुझे लगता था, मुझे भी काफ़ी दर्द होता था जब मेरे साथ आप ऐसा करते थे, रातों रात मैं आपके लिए जगी रहती थी पर आप मेरे पास नहीं आते थे, और आपने कहा ना कि मुझसे आपसे कोई लेना देना नहीं, इसीलिए आप मुझसे दूर रहिए, मुझे आपसे नहीं मिलना है। और वो लू से नहीं मिलती है।
तो लू को ये सब कुछ सुनकर काफी बुरा लगता है और वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है कि रिया कितनी बदल गई है। इधर पिंकी अपनी मॉम को कॉल करती है और कहती है मॉम आप भी आने वाली है कार के लॉन्च में। तो उसकी मॉम कहती है हाँ बेटा मैं आऊँगी, तुम्हारे सक्सेस में मैं क्यों नहीं आऊँ। और वो खुश हो जाती कि उसकी मॉम भी आ रही है। आगे कार के लॉन्च का दिन आ जाता है और सारे रिपोर्टर्स वहाँ पे फोटो खींचने लगते हैं और पिंकी सभी के सामने हंस हंस के बातें करती है और कहती है कि आप लोग को आज हमारी कार की लॉन्चिंग काफ़ी पसंद आएगी, वेट कीजिए हमारी मॉडल आने ही वाली है। कि तब इधर से लू और शशि दोनों ही साथ में आते हैं और पिंकी से लू अच्छे से बात करने की कोशिश करता है। पिंकी भी उससे अच्छे से ही बात करती है और कहती है तुम लोग का यहाँ पे क्या काम है,
शशि कहती है मैं टीवी प्रोग्राम में काम करती हूँ ना, इसीलिए मैं कार की लॉन्चिंग देखने के लिए आई हूँ और कुछ ऑर्गेनाइजेशन से मिलने के लिए भी आई हूँ। कि तभी इधर से पिंकी की मॉम और आंटी बेदई आती है और वो पिंकी से बातें करने लगती है। तो लू उन लोग से हाय हेलो करने की कोशिश करता है पर वो लोग उसे इग्नोर कर देते हैं। लू की तरफ कोई देखता भी नहीं है और सभी पिंकी से बातें करते हैं और कहते तुम काफ़ी सुंदर लग रही हो और तुम्हारा कार लॉन्चिंग तो कमाल का होगा। लू की तरफ वो लोग ध्यान भी नहीं देते, उसे इग्नोर करते हैं कि तभी उधर से रात्रि भी आ जाती है। तो आंटी वेदई उससे ही बात करती है और कहती तुम्हें कौन नहीं जानता, तुम तो जरीन की बेटी और काफ़ी सुंदर भी लग रही हो, चलो तुम्हारी सक्सेस देख के मुझे भी काफ़ी खुशी है।
और आंटी वैद्य ये भी कहती है तुम्हारे भाई को न्यू जॉब लग गया, उसके लिए कॉन्ग्रेचुलेसन। आगे रात्रि लू की बेइज्जती करती है और कहती है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम्हें और कोई काम धंधा नहीं है। शशि कहती है मेरे साथ आई और शशि को बड़ी हंसी आ रही होती है लू की लू की बेइज्जती को देखकर। आगे रात्रि ये भी कहती ओ हाँ तुम तो न्यू मॉडल को देखने के लिए आए हो ना, जो कि तुम्हारी बहुत कुछ लगती है। तो लू चुपचाप सुन लेता और रात्रि की बातों का जवाब नहीं देता है। इधर रिया काफी खुश हो रही होती है कि वो कार लॉन्चिंग में जाएगी और वो पिंकी के बराबर रहेगी। तभी उधर से विनय आता है तो रिया कहती है मुझे तो पिंकी का कोई ड्राइवर लेने के लिए आने वाला था ना, वो नहीं आया, तुम आए लेने के लिए, चलो तुम मेरे साथ। पर विनय बहुत ही दुखी रहता है और वो रिया को बताता है कि तुम अब कार लॉन्चिंग में नहीं जा सकती हो, तुम्हें हटा दिया गया है। ये बात सुनकर रिया शॉक्ड हो जाती है और वो रोने लगती है और कहती है तुम उन लोग से बात करो ना, प्लीज पूछो ना ऐसा मैंने क्या किया, क्यों मुझे हटाया गया, प्लीज विनय मेरे लिए सब कुछ करो ना। तो विनय कॉल करता है, उसे पता चलता है कि उसे सस्पेंड कर दिया गया, अब वो कोई काम नहीं करेगी क्योंकि उसके खिलाफ किसी ने कोई सबूत दिखाया जिस वजह से रिया को हटा दिया गया। तो रिया खूब फुट फुट के रोने लगती है क्योंकि उसका सपना चूर हो जाता है। आगे अपन भी पिंकी के कार लॉन्च में आता और ये सब कुछ देख रहा होता है क्योंकि अपन ने रात्रि से कहा था कि वो नहीं आएगा, पर रात्रि से देख लेती है और कहती अच्छा बच्चों मुझसे झूठ कह के तुम यहाँ पे पहुंच चुके हो। आगे पिंकी अपनी कार लॉन्चिंग की पूरी तैयारी कर लेती है पर मॉडल नहीं आ रही होती, इसीलिए वो काफी परेशान रहती और वो सोच रही होती आखिरकार क्या बात है जो अभी तक वो नहीं आई है। कि तभी उधर से पिंकी के लिए एक बुके जाता है, फूलों का गुलदस्ता। उसे देखकर वो शॉक्ड हो जाती है और वो कहती है मुझे किसने दिया है, इसमें कार्ड में लिखा है आप खुद ही पढ़ लीजिए। तो पिंकी उस कार्ड को पढ़ती है, उसमें लिखा रहता है ऑल दी बेस्ट मेरी जान। ये सब कुछ देखकर वो तो शॉक्ड हो जाती है पर वो कोई रिएक्ट नहीं करती।
आगे लू और शशि दोनों वीआईपी सीट में बैठने के लिए जा रहे होते हैं। शशि कहती है वहाँ हमारी जगह नहीं है क्योंकि मेरे पास वीआईपी कार्ड बना हुआ नहीं है। कि तभी लू को पास्ट की बातें याद आने लगती है जब वो पिंकी के साथ आता था।
उसे वीआईपी ट्रीटमेंट मिलती थी, वहाँ पे सभी उससे हंस हंस के बातें करते थे। ये सब कुछ याद करके उसे काफी बुरा लगता है। उसने अपने पैर पे खुद ही कुल्हाड़ी मार दी। इतनी अच्छी बीवी होने के बावजूद वो किसी नौकरानी की बेटी के जाल में फंस गया और इसके साथ ये सब कुछ हो गया। तो शशि कहती तुम ठीक हो ना? तो लू कहता हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आगे पिंकी की मॉम बेदई से कहती है मुझे देख के आने दो, आखिरकार ये लॉन्चिंग अभी तक स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है, कहीं कुछ हो तो नहीं गया। और वहाँ से पिंकी की मॉम चली जाती है कि तभी रात्रि को भी टेंशन होने लगता है, आखिरकार बात क्या अभी तक लॉन्चिंग नहीं हो रही है। तो वो भी उठ के जाने ही वाली होती है तो आंटी वेदई उसे रोक लेती है और कहती है तुम देखते जाओ यहाँ पे अभी तमाशा होने वाला है, वो मॉडल वो यहाँ पे नहीं आने वाली है। इधर पिंकी काफी परेशान रहती, इधर से उधर भटक रही होती है। तभी उधर उसकी मॉम आती है और कहती है क्या हुआ बेटा, अभी तक इवेंट को स्टार्ट क्यों नहीं किया जा रहा है। पिंकी कहती अभी तक मॉडल नहीं आई है मॉम। तो उसकी मॉम कहती सब कुछ ठीक है ना,
तो पिंकी कहती है हाँ मॉम ठीक है, आप शांत होकर जाके बैठ जाइए। तो रात्रि सारी बातें सुनकर शॉक्ड हो जाती है और वो आंटी वैदेही की तरफ देखने लगती है कि तभी वैदेही पास्ट की बातें को सोचने लगती है। जब शशि ने आकर सारी सच्चाई रिया की बताई थी कि वो कितनी घटिया लड़की है और वो उसके बेटे को फंसा रही है और वो जानबूझ के सब कुछ कर रही है ताकि वो पिंकी से आगे जा सके। ये सब कुछ जानने के बाद वैदेही को काफ़ी गुस्सा उठता है, इसीलिए रिया के कॉन्टैक्ट को कैंसिल कर देती और उसे सस्पेंड करवा देती और ये सब कुछ वैदेही करवाती है क्योंकि सब कुछ उसी के हाथ में रहता है। आगे पिंकी सभी के सामने आती है और कहती है मुझे माफ़ कर दीजिए क्योंकि हमारी मॉडल नहीं आने वाली और ये कार का लॉन्चिंग आज नहीं हो पाएगा। और ये बात कह के वो वहाँ से चली जाती है। सारे रिपोर्टर्स उसके पीछे पड़ जाते हैं। तो रात्रि आके पिंकी को बचा लेती है, उसे रूम में बंद कर देती है। तभी लू उसके सामने आता और वो पिंकी के पास जाना चाहता है पर रात्रि उसे जाने के लिए नहीं देती और कहती तुम्हारा कोई काम नहीं, तुम यहाँ से चलते बनो, मैं अपने दोस्त को खुद ही संभाल लूंगी, समझे तुम। तो वहाँ से लू चला जाता है। आगे रात्रि अपने भाई को कॉल करती है और कहती है नालायक कहीं कि तुम कहाँ हो, अभी अभी पिंकी की हालत कितनी खराब है, तुम्हें उसके पास जाना चाहिए, तुम्हें उसकी केयर करनी चाहिए। तो अपन उसके रूम के पास जाता है पर वो लू से बात कर रही होती है, सब कुछ देख लेता है, उसे बुरा लगता है और वहां से वो चला जाता है। आगे रात्रि को कहती है क्या अपन तुम्हारे पास आया था, वो तुमसे काफी प्यार करता है और मुझे तुम्हारे रिश्ते से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अपना प्रॉमिस तुमसे लौटा रही हूँ, प्लीज तुम मेरे भाई को एक्सेप्ट कर लो क्योंकि मुझे तुम्हारी जोड़ी से कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पिंकी कहती है वो कहाँ आया था, वो मुझसे नहीं मिला। तो रात्रि कहती है ऐसा कैसे हो सकता है, इसने शायद तुम्हें देखा होगा और तुम्हारे पास नहीं आया होगा, तुम्हें उससे बात करनी चाहिए, तुम दोनों आपस में बात करके सॉर्ट आउट कर लो ना, मुझे खुशी होगी अगर तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगोगे क्योंकि तुम मेरी दोस्त हो और वो मेरा भाई है, तुम दोनों की जोड़ी काफ़ी कमाल की होगी। आगे पिंकी अपोन को बुलाती है, उसे डांटने लगती है और कहती है तुम अपने आप को समझते क्या हो, तुम मुझे बुकेज भेज दोगे उसके बाद तुम उसे फिक्स कर लोगे कि मैं तुमसे प्यार करने लगूंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, समझे तुम। अपोन कहता है तुम मुझे एक चांस देके तो देखो, मैं दूसरा लड़का नहीं हूँ, मैं तुम्हारे आंखों में कभी भी आंसू आने के लिए नहीं दूंगा। क्या तुम मुझ पर एक बार भरोसा नहीं कर सकती हो? तुम प्लीज़ मुझे भाई की नज़र से मत देखो, एक लवर की नज़र से देखो ना, मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बनना चाहता हूँ, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तो पिंकी ये सारी बातें सुन लेती है पर उसे उल्टा पुल्टा जवाब देने लगती है और कहती है मैं तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहती, तुम यहाँ से चले जाओ। उसे कुछ से कुछ कहने लगती है पर पवन कहता है मैं तुमसे प्यार करना नहीं छोड़ूंगा, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, करता था और करता रहूंगा, समझी तुम। आगे रिया अपना बदला लेने के लिए पिंकी के पास आती है, उसे मारने लगती है। तो पिंकी कहती है मैंने तुम्हारे साथ कुछ भी नहीं किया, पर रिया उसकी एक बात नहीं सुनती, उसे खूब मारने लगती है और दोनों एक दूसरे से लड़ाई करने लगते। तभी वहाँ पर रात्रि भी आ जाती इन दोनों के बीच में। तो रात्रि भी रिया को एक दो तीन थप्पड़ मार देती और कहती तुम मेरी फ्रेंड को मारोगी, मैं तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हें मार के यहीं पे गाड़ दूंगी, समझी तुम। उसे बुरा भला कहने लगती। तभी उधर से आंटी वैदेही आ जाती और वो कस के उन लोग को डांट देती है। तो रिया वहाँ पे मगरमच्छ के आंसू बहाने लगती है, उनसे माफ़ी मांगती है और कहती आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। तो आंटी वैदेही कहती मैंने तो अपनी आंखों से देखा तुम कैसी लड़की हो, अभी तुम मेरी भतीजी को मार रही थी, मैंने ठीक ही किया तुम्हें मॉडल से निकाल दिया और मैंने सस्पेंड करवा दिया, वैसे भी तुम्हारे बारे में मुझे सारी जानकारी मिल चुकी है, समझी तुम, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो, ये मेरी ये मेरी बेस्ट फ्रेंड की बेटी है, समझी तुम, अगर आज के बाद तुमने ऐसा कुछ भी किया तो मैं तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगी। तो रिया ये सब कुछ सुनकर डर जाती और वहाँ पे लू आता तो वैदेही लू से कहती इस बच्ची को संभालो, समझे तुम, अगर आज के बाद इसने मेरी भतीजी के साथ कुछ भी किया तो मैं इसे कहीं का नहीं छोड़ूंगी।
तो लू उसे वहाँ से लेके चला जाता है। आगे बेदी कहती तुम ठीक हो ना बेटा, मैं तुम्हारे साथ हूँ, अगर तुम्हारे साथ कुछ भी गलत हो मैं उसे कहीं का भी नहीं छोड़ूंगी। आगे पिंकी की हालत ठीक नहीं रहती है तो रात्रि कहती अब तुम मेरे साथ मेरे घर पे रहोगी, नहीं तो मैं तुम्हें तुम्हारी मॉम के पास भेज दूंगी। पिंकी कहती उतना भी चोट नहीं लगा, मैं ठीक हूँ। तो रात्रि कहती अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो देखो फिर क्या होता है। और वो अपोन को कॉल कर देती है। तो अपोन वहाँ पे हीरो की एंट्री मारता है और अपनी हीरोइन को देखभाल करने लगता है और कहता है तुम्हें मेरे साथ जाना होगा, समझी तुम, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो फिर देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ। पिंकी कहती मैं कोई बच्ची नहीं, मैं अपना ध्यान रख सकती हूँ। तो अपोन कहता अच्छा पैर टूटा हुआ तो अपना ध्यान रख सकती हूँ। उसे वो गोदी में उठाकर अपने साथ लेके जाने लगता है। तो पिंकी हिलने डुलने लगती है। तो अपोन कहता है अगर तुम हिलोगी डुलोगी तो मैं तुम्हें Kiss कर लूंगा ड्रामे की तरह। तो पिंकी कहती है ऐसा कुछ मत करना, मैं शांत हो जाती हूँ। और अपन उसे गोदी में उठाकर लेके चला जाता है।